Hello everyone, welcome to ExamQuest. इस वीडियो के अंदर हम Consignment और Branch Accounting कवर करने वाले हैं। दोनों ही टॉपिक टेक्निकल नेचर के हैं, लेकिन EPFO के इस एग्जाम के लिए आप उम्मीद कर सकते हैं कि यहाँ से आपकी थ्योरी में से कोई क्वेश्चन आएगा। जैसे कि इस तरह का क्वेश्चन आ सकता है कि Consignment के अंदर किस तरह के अकाउंट बनते हैं, Branch Accounting के अंदर किस तरह के अकाउंट बनते हैं, अकाउंट का नेचर क्या है। आपको हो सकता है कि कोई आइटम दे दिया जाए और पूछा जाए कि ये आइटम किस अकाउंट के अंदर आप प्लेस करेंगे। तो इसी चीज़ों के ऊपर हमारा फोकस रहेगा इस वीडियो के अंदर। यहाँ पे एक्सप्लेनेशन से ज़्यादा हम कोशिश करेंगे कि आपको ये थ्योरी याद करवा दी जाए। Consignment के लिए अगर हम उसका प्रोसेस समझ गए ना कि ये काम कैसे होता है, तो आपको पूरा याद हो जाएगा। देखिए, कोई आदमी है ए, जो कि दिल्ली के अंदर कपड़ा बेचता है। दिल्ली के अंदर वो चाहता है कि मेरा ये जो कपड़ा है ये मुंबई के अंदर भी बिके। तो ये बी के साथ एक एग्रीमेंट कर लेता है। बी से बोलता है कि बी, मैं तुझे अपना कपड़ा भेज दिया करूंगा, तो उस कपड़े को अपने पास रख और उस कपड़े को आगे बेच दे। इसको बेचने के बदले में मैं तुझे क्या दूंगा, मैं तुझे कमीशन दूंगा। ठीक है, तो बी जो है वो ए के लिए काम करने लग जाता है, ए से कमीशन के लिए काम करने लग जाता है। यहाँ पे कपड़े का जो ओनर है, ओनर हमेशा कपड़े का ए ही रहेगा। बी जो है वो सिर्फ ए के लिए कमीशन पे काम कर रहा है, बी जो है वो ए के एजेंट की तरह काम कर रहा है। तो ए यहाँ पे प्रिंसिपल बन जाता है और बी जो है वो ए का एजेंट बन जाता है। तो इन दोनों के रिलेशनशिप को प्रिंसिपल एजेंट रिलेशनशिप कहा जाता है। ए को हम कंसाइनर के नाम से बुलाते हैं और बी को हम कंसाइनी के नाम से बुलाते हैं, क्योंकि ए जो है वो कपड़ा बी के पास भेजेगा। तो ये जो कपड़ा भेज रहा है उस चीज को कपड़े भेजने को कहा जाता है कि उसने एक Consignment बी के पास भेज दिया। ठीक है, आप इस तरह से याद रख सकते हैं कि ए जो है वो Consignment बी के पास भेज रहा है, तो कंसाइनर Consignment को बी के पास भेज रहा है। ठीक है, तो ये कंसाइनी कहलाया जाता है। तो अब ये प्रोसेस क्या है, प्रोसेस देखिए आप। ए ने सौ रुपए का कपड़ा, सौ रुपए का कपड़ा, सौ रुपए के गुड्स कह लीजिए, ये जो कपड़ा है ये गुड्स हुए। ठीक है, ए जो है सौ रुपए के गुड्स बी के पास पहुंचाना चाहता है। तो ए क्या करेगा, बाहर से मजदूरों को उठा के लाएगा और कहेगा कि ये सौ रुपए के कपड़ों की पैकिंग कर दो और फिर इसको एक ट्रक के अंदर लोड कर दो, उसकी लोडिंग कर दो। ट्रक जो है, ट्रक वाले को बुलाया होगा, ट्रक उसकी ट्रांसपोर्टेशन प्रोवाइड करेगा। तो ये सारी चीज़ें जब मजदूर इतना सारा काम कर रहे हैं, उसकी पैकिंग, लोडिंग, फिर ट्रांसपोर्टेशन, इसके ऊपर भी खर्चा होगा। तो इसके ऊपर मान लीजिए दस रुपये का खर्चा और हो गया। तो ए का कितना खर्चा हो रहा है, सौ रुपए के तो वो कपड़े ही भेज रहा है, ये तो कपड़ों का दाम है, तो ये भी तो एक ही जेब से गया होगा। तो सौ रुपए के कपड़े भेज रहा है और उसके ऊपर उसने दस रुपए का खर्चा कर दिया। ये जो कपड़ा है ये बी के पास जाएगा, बी उस ट्रक वाले को रोकेगा और ये अपने मजदूरों को बुलाएगा और उन मजदूरों से कहेगा कि इस ट्रक में से सामान को उतार लो, इस सामान को अनलोड कर लो। ठीक है, उसकी अनलोडिंग हो जाएगी। अनलोडिंग करवाने के बाद बी जो है उस सामान को एक जगह पे स्टोर कर देगा।
ठीक है, उस सामान को कहीं ना कहीं तो रखना पड़ेगा ना, तो वो वेयर हाउस के अंदर स्टोर कर देता है, उसको वेयर हाउस में स्टोर कर देगा और फिर वो इस सामान को बेचने की कोशिश करेगा। सामान को बेचने के लिए हो सकता है उसको कुछ एडवर्टीजमेंट करनी पड़ जाए और उस एडवर्टीजमेंट का भी कुछ, कुछ खर्चा हो जाए। तो बी जितना भी सामान के ऊपर ये वाला खर्चा कर रहा है, ये सारा का सारा खर्चा किसको बियर करना होता है? कंसाइनर को बियर करना होता है। कौन बियर करेगा? ये कंसाइनर बियर करेगा। तो कंसाइनर क्या करता है, ये, ये वाला खर्चा जितने का उसने सामान भेज रहा है सौ रुपए का, साथ के साथ उस सामान को बी तक पहुंचाने का खर्चा, बी तक पहुंचाने का खर्चा, ठीक है। और फिर उसके बाद बी जो है उस सामान को अपने वेयर हाउस में पहुंचाएगा, वेयर हाउस में पहुंचाएगा यानी कि अपने प्रीमाइस में पहुंचा देगा, ठीक है। प्रीमाइस मतलब जहां पे भी उसको स्टोर करना है, ठीक है। बी उसको अपने प्रीमाइस में पहुंचा देगा और फिर उसको बेचने के लिए उसके ऊपर एडवर्टीजमेंट का खर्चा करेगा। ये सारी चीजें हो रही हैं। मान लीजिए इसने ट्रक के अंदर सामान को लोड किया था, इसने ट्रक के अंदर सामान को लोड किया, सौ रुपए का सामान ट्रक लेके चला, रास्ते में ट्रक वाले ने दस रुपए का सामान अपनी जेब में रख लिया और बी से कहा कि सामान सिर्फ नब्बे रुपए का ही सामान आया, तो बी लेके अपने घर पे चला जाएगा, अपने प्रीमाइस में स्टोर कर लेगा। ऐसे हो गया बिजनेस में नुकसान। तो ये चीज ना हो तो उसके लिए ए क्या करता है, एक कागज का टुकड़ा और देता है। इस पूरे के पूरे ये जो सामान भेज रहा है, इस सामान के साथ एक कागज का टुकड़ा भेजता है जिसके ऊपर लिखा होता है परफॉर्मा इनवॉइस। परफॉर्मा इनवॉइस लिखा होता है जिसमें सारी डिटेल होती है कि किस डेट को कितना सामान, सामान की क्वांटिटी, कितने रुपए का सामान, उसकी वैल्यू क्या थी, कितनी, मतलब जो भी सामान वो भेज रहा है उसकी सारी डिटेल्स जो है वो इस कागज पे परफॉर्मा इनवॉइस पे लिख के भेज देता है। तो ए क्या करता है, सामान के साथ सामान तो भेजेगा, साथ में परफॉर्मा इनवॉइस को भी बी के पास पहुंचा देता है। तो बी जो है वो जब सामान लेता है तो वो परफॉर्मा इनवॉइस देखता है, उसको पता चल जाता है कि कितना सामान आया था और कितना सामान पहुंचा है, तो इसको हर एक चीज पता चल जाती है, ठीक है। वरना ट्रक वाला हो सकता है बी के पास जाके कह दे कि मुझे रास्ते में लुटेरों ने लूट लिया, मेरे पास अब कोई सामान ही नहीं बचा, ठीक है, मेरे को, या फिर वो बोल दे कि अब मेरी जेब के अंदर सामान रख के वो बोल दे कि सामान नब्बे ही आया था, अस्सी आया था, तो ये नुकसान से जो है बी बच सकता है। तो ये परफॉर्मा इनवॉइस भेजता है। बी जो है, बी ढेर सारा खर्चा करेगा अनलोडिंग पे, वेयर हाउस के ऊपर बी का खर्चा हो रहा है, बी कौन है, कंसाइनी है, कंसाइनी का खर्चा हो रहा है अनलोडिंग पे, वेयर हाउस पे, एडवर्टीजमेंट पे। फिर उसके बाद बी जो है सामान को सेल करता है। तो ये जो सारी की सारी डिटेल है, ये सारा खर्चा जो है, ये वाला जो बी का खर्चा हो रहा है, ये सारा खर्चा ए जो है ए को बियर करना चाहिए। और ए जो है पहले तो बी को अपनी जेब से पैसा देना पड़ जाएगा, फिर बाद में बी जो है ए को बताता है कि मैंने अपनी जेब से ये पैसे दिए हैं, तो ए उसको वो पैसे भी वापस कर देता है, ए जो है उसको वो पैसे भी वापस कर देता है, ठीक है। तो भले ही ये खर्चा इनिशियली बी कर रहा है, लेकिन बाद में ए उसको वापस कर देता है। साथ ही साथ ए क्या करता है, बी जितनी भी सेल करेगा उस सेल पे ए उसको कमीशन देता है।
ए उसे कमीशन देगा। तो ए बी को क्या क्या दे रहा है? ए बी को देता है एक तो बी ने जो भी खर्चा किया, कंसाइनी का जो भी एक्सपेंस हुआ वो देगा, साथ के साथ ए उसको बी को कमीशन देगा। ये दोनों चीजें ए जो है वो बी को देता है। ए यहाँ पे ऑलरेडी अपने जो सामान भेज रहा है उस सामान के ऊपर खर्चा कर चुका है और सामान भेजने का खर्चा कर चुका है, ठीक है। तो ये भी जो है वो ए की जेब से जा रहा है। तो ये सारी चीजें ए देता है। अब बी जो है, बी को ये पैसा जो है कि उसने कितना खर्चा कर दिया और सामान बेचने का कितनी कमीशन हो गई, ये जो पैसा है ये ए से मिलेगा। तो बी क्या करता है, एक पेपर भेजता है ए के पास। बी एक पेपर भेजता है ए के पास और उस पेपर का नाम क्या होता है, पेपर का नाम होता है अकाउंट सेल्स। इसके अंदर वो सारी डिटेल लिख देता है कि भाई मेरा इतना खर्चा हुआ, मैंने इतना सामान बेच दिया और मेरी इतनी कमीशन बनती है, ये कमीशन मुझे पहुंचा दो, ठीक है। तो ए क्या करता है, एक बारी जल्दी से स्टोरी देख लेते हैं। ए परफॉर्मा इनवॉइस के साथ सामान को बी के पास तक पहुंचा देता है। बी का दो जगह पे खर्चा होता है, एक खर्चा तो उसका होता है जहां पे भी उसको सामान मिला उसकी वो अनलोडिंग कराएगा, और दूसरा उसका खर्चा क्या होता है, दूसरा खर्चा होता है उसकी बिल्डिंग में पहुंचने के बाद वाला खर्चा। ये खर्चा उसका बिल्डिंग के बाहर हो रहा है, बिल्डिंग के बाहर का खर्चा है ये, और बाकी खर्चा उसका बिल्डिंग में पहुंचने के बाद होता है। और वो खर्चा क्या है, वेयर हाउस के अंदर स्टोर करने का खर्चा, और दूसरा खर्चा है सामान को बेचने के लिए जो उसने एडवर्टाइजमेंट करी उस तरह के, उस टाइप के खर्चे। बी जो है, ए जो है वो बी को परफॉर्मा इनवॉइस देता है। बी हर एक इंफॉर्मेशन अकाउंट सेल्स के अंदर लिख के, एक पेपर होता है अकाउंट सेल्स के नाम से, वो पेपर जो है वो ए के पास पहुंचा देता है। तो ये हमारी पूरी की पूरी कहानी है। अब एक चीज और याद रखेंगे कि कंसाइनमेंट के अंदर, कंसाइनमेंट के अंदर जो कंसाइनर है यानी ए जो है, कंसाइनर कुछ अकाउंट बना के रखता है। एक अकाउंट वो बनाएगा कंसाइनमेंट का अकाउंट, कंसाइनमेंट का अकाउंट बना के रखता है, ठीक है। दूसरा खाता वो जो बनाता है, दूसरा खाता होता है कंसाइनी का अकाउंट, कि कंसाइनी को कितना पैसा देना है, कितना पैसा लेना है, उस तरह का वो खाता बना के रखता है। इसमें वो देख लेता है कि कंसाइनी से कितना पैसा आना है जाना है, ये सारी चीजें वो इसके अंदर बना के रखता है। ये दो मेजर अकाउंट हम देखेंगे, ठीक है। तीसरा अभी के लिए आप भूल जाइए। तो एक बार जल्दी से देख लेते हैं इसको अपने नोट्स में से। देखिए कंसाइनमेंट क्या हो गया आपका, कंसाइनमेंट का टॉपिक चालू हो रहा है। ए कंसाइनर है जिसको हम प्रिंसिपल भी कह सकते हैं, ये गुड्स का ओनर रहता है। ए सामान के साथ परफॉर्मा इनवॉइस बी के पास भेज देता है। बी को कंसाइनी कहते हैं और एजेंट कह देते हैं। और बी जो भी काम करेगा, जो भी खर्चा होगा, इनकम होगी, हर एक चीज वो अकाउंट सेल्स के थ्रू ए के पास पहुंचा देता है। तो ए क्या भेजता है, परफॉर्मा इनवॉइस भेजता है, और बी क्या भेजता है, बी अकाउंट सेल्स भेजता है।
वही जो चीज़ बोली है वही लिखी हुई है कि ए जो है परफॉर्मा भेजेगा, बी सामान को बेचता रहेगा और कमीशन लेगा, ठीक है। कमीशन जो है वो हम आगे देखेंगे तीन तरह की होती है। बी क्या करता है, बी डिटेल्स बताता है सेल्स की और बाकी रेलेवेंट इंफॉर्मेशन कंसाइनर तक पहुंचाता है थ्रू अकाउंट सेल्स। ये काम बी कर रहा होता है। कंसाइनर की बुक के अंदर जो दो बड़े बड़े हमें खाते मेजरली देखने जहां से पूछा जा सकता है वो है एक तो कंसाइनमेंट अकाउंट और दूसरा कंसाइनी अकाउंट। क्वेश्चन क्या आ सकता है, क्वेश्चन आ सकता है कि कंसाइनमेंट अकाउंट किस टाइप का होता है, तो आप उसमें मार्क कर देंगे कि वो नॉमिनल नेचर का होता है। ये जो कंसाइनमेंट अकाउंट है ये ये बताता है कि उस कंसाइनमेंट के ऊपर हमें कितना प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है। ये नॉमिनल नेचर का होता है। नॉमिनल के अंदर हम क्या लिखते हैं, नॉमिनल के अंदर हम सारे के सारे अपने खर्चे लिखेंगे और सारी की सारी हम इनकम लिखेंगे, ठीक है। कौन लिखेगा, किसके खर्चे और किसकी इनकम, कंसाइनर के खर्चे और कंसाइनर की इनकम वो लिखता जाएगा। एक खाता वो दूसरा बनाता है कंसाइनी का। कंसाइनी जो इंसान है यानी कि बी के लिए, बी के लिए खाता बनाया जा रहा है, ठीक है, तो वो पर्सनल अकाउंट होता है। एक और अकाउंट है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए ब्लू से लिखा है, पर आप इसको देख लीजिएगा, goods sent on consignment account, ठीक है, गुड्स की वजह से ये एक रियल अकाउंट बन जाता है। I hope आप सभी को वो थ्री गोल्डन रूल्स याद होंगे, ठीक है, अगर याद हो तो उसमें कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। तो अब हम देख लेते हैं कि ये जो अकाउंट्स जिनकी हमने बात की है इसके अंदर कौन कौन से आइटम्स आते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछे जाने के बहुत चांस रहते हैं कि कंसाइनमेंट अकाउंट के अंदर कौन सा आइटम आ रहा है, ठीक है। हो सकता है आपको वो दे दें कि एबनॉर्मल लॉस कंसाइनमेंट में किस अकाउंट के अंदर लिखा जाता है, तो आप बोल देंगे कंसाइनमेंट अकाउंट में लिखा जाता है। आपसे वो पूछ सकता है कि वो क्रेडिट साइड पे आएगा या डेबिट साइड पे आएगा, तो आप कह देंगे क्रेडिट साइड पे आएगा। अब इसको याद करने के लिए मैं आपको अपनी कहानी पे वापस लेके जाऊंगा जो मैं आपको प्रोसेस बता रहा था। प्रोसेस क्या है, ए से सामान पहुंच गया बी के पास। ए का खर्चा क्या क्या हो रहा है, ए का खर्चा हम देख लेते हैं। एक तो वो सौ रुपए का जो गुड्स है वो भेज रहा है बी के पास, वो गुड्स सेंड कर रहा है बी के पास, ठीक है, तो उसका सौ रुपए का खर्चा तो ये सीधा सीधा हो गया। दूसरा ए का खर्चा क्या हो रहा है, इसकी पैकिंग के ऊपर, इसकी लोडिंग के ऊपर और इसके ट्रांसपोर्ट के ऊपर, इसके ऊपर भी हमने दस रुपए देखे थे, ये खर्चा हो रहा है, ठीक है। फिर जब सामान बी के पास पहुंच जाता है तो बी क्या कराता है, उसकी अनलोडिंग कराता है। हो सकता है उसको भी ट्रांसपोर्ट कराना पड़ जाए अपने प्रेमाइस तक पहुंचाने के लिए, ठीक है। तो बी के दो तरह के खर्चे हैं, एक खर्चा तो उसका वो है जो उसके प्रेमाइस के बाहर हो रहा है, बी का खर्चा प्रेमाइस के बाहर, और दूसरा खर्चा प्रेमाइस पे पहुंचने के बाद। तो प्रेमाइस के बाहर उसका अनलोडिंग का हो सकता है, ट्रांसपोर्ट का हो रहा है या फिर कोई और भी खर्चा हो रहा हो। प्रेमाइस पे पहुंचने के बाद उसका खर्चा हो रहा है, वेयर हाउस में स्टोर करने का कोई खर्चा हो रहा होगा, और साथ ही साथ उसको बेचने के लिए उसको एडवर्टीजमेंट करनी पड़ रही है, उसका खर्चा हो रहा है। तो जो कंसाइनी का खर्चा हो रहा है वो ये हो गया, कंसाइनी का खर्चा दो पार्ट में डिवाइडेड ये हो गया, कंसाइनीज एक्सपेंस।
ठीक है, ये कंसाइनी का खर्चा है। अब जब कंसाइनी के पास गुड्स पहुंच चुके हैं तो कंसाइनी का काम क्या है, मान लेते हैं इसके पास सौ रुपए के सौ गुड्स पहुंचे हैं, इन सौ गुड्स में से नब्बे गुड्स को वो बेच चुका है, बेच चुका है। इस नब्बे सामान के ऊपर इसको ए जो है वो क्या देगा, कमीशन देगा। तो उसको भी हम कह सकते हैं ना कि ए की जेब से जा रही है कमीशन, ठीक है, तो ए की जेब से एक और चीज जा रही है कमीशन। दूसरा, जो ये सौ था, सौ में से नब्बे बेच चुका है, तो आप पूछोगे बाकी दस का क्या हुआ। आठ मान लेते हैं, आठ वो अभी बेच नहीं पाया, वो उसके पास बचे हुए हैं, ये सामान उसके पास बचा हुआ है, ठीक है, ये सामान वो इस साल नहीं बेच पाया, हो सकता है वो अगले साल बेचे। अब बचे दो सामान और बचे हैं, तो वो दो सामान का क्या हुआ, वो दो सामान चोरी हो गया या फिर आग लग गई उस सामान के अंदर, वो सामान का लॉस हो गया, ठीक है। तो इस तरह के लॉस को जिसकी कोई कल्पना नहीं करता, उम्मीद नहीं करता, उस लॉस को कहा जाता है एबनॉर्मल लॉस, उसका एबनॉर्मल लॉस हो गया। तो अब आप क्या याद करेंगे, ये याद करने के लिए कहानी आपको ज्यादा फायदेमंद रहेगी। अब जो भी आपकी राइट साइड है, राइट साइड पे आप ये तीन चीजें लिख देंगे, ये तीन चीजें आपकी राइट साइड पे आ जाएंगी और बाकी जो भी बचा वो सब आपका लेफ्ट साइड पे आ जाएगा। इसको एक बार आप देख लीजिए। देखिए क्या हो रहा है, क्रेडिट साइड पे, राइट साइड पे आपकी क्या क्या चीजें आती जा रही हैं, आपकी आती जा रही हैं ये सामान जो वो बेच चुका है, sales by consignee, sales by consignee, और इसको हम किससे दिखाते हैं, इसको हम दिखाते हैं कंसाइनी अकाउंट से, ठीक है। ये सामान जो वो बेच चुका है, नब्बे जो मैंने लिखे थे, नब्बे बेच चुका है, सेल्स कंसाइनी अकाउंट। फिर जो सामान उसके पास बचा हुआ है यानी कि क्लोजिंग स्टॉक, क्लोजिंग स्टॉक क्या होता है कि साल खत्म हो गया और अभी भी सामान कुछ उसके पास रखा हुआ है, यानी कि बचा हुआ है, बचा हुआ सामान यहाँ पे आ गया। तीसरा उसका एबनॉर्मल लॉस, एबनॉर्मल लॉस यानी कि चोरी हो गया या फिर आग लग गई या कोई भी ऐसी चीज हो गई। तो ये तीनों चीजें आपकी क्रेडिट साइड पे आ जाएंगी। तो अब इसमें आप कंफ्यूज नहीं होंगे, सीधा आएगा क्वेश्चन, आप मार्क करके आ जाएंगे। अब डेबिट साइड पे क्या आएगा, जो बाकी बचा वो, बाकी क्या बचा, ए सौ रुपए का सामान भेज रहा है, सौ रुपए का सामान भेज रहा है, गुड्स सेंट, ठीक है। तो ये किस अकाउंट में दिखाया जाएगा, goods sent on consignment account पे दिखाया जाएगा, ठीक है। फिर कंसाइनर का यानी कि ए का कुछ खर्चा हो रहा है लोडिंग के ऊपर, पैकिंग के ऊपर, ट्रांसपोर्ट के ऊपर, तो ये जो एक्सपेंसेस हैं वो या तो कैश में करेगा या बैंक से करेगा, ठीक है। तो ये वाला खर्चा भी यहाँ पे आ गया। फिर जितना भी खर्चा बी ने किया है, बी के खर्चे को ए दे देता है, पहले भले ही बी करेगा खर्चा अपनी जेब से, लेकिन बाद में ए जो है वो खर्चा उसको वापस कर देता है, तो वो सारा खर्चा भी ए का होता है, तो वो भी इस साइड लिखा जाएगा। तो कंसाइनी के अकाउंट में क्या आ जाएगा, जो भी कंसाइनी ने खर्चा किया है वो प्लस में ए उसको कमीशन दे रहा है, वो वही मैंने जो कहानी आपको बताई है वही सारा का सारा, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें यहाँ आ जाएंगी, ठीक है। और फिर लास्ट में आपका यहाँ पे जो बैलेंस बचेगा उसको हम कहेंगे नेट प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। तो ये आपका Consignment अकाउंट है, उसके अंदर कौन कौन से आइटम आते हैं वो आपको यहाँ से याद हो जाएंगे। दूसरा हमें जो अकाउंट देखना है वो है कंसाइनी अकाउंट। कंसाइनी के अकाउंट में आप क्या करेंगे, आप सिर्फ याद रखने के ही तरीके बताऊंगा मैं इसमें ताकि आप पेपर के अंदर मार्क कर सकें। ये जो चीज़ है, ये चीज़ आप क्रेडिट साइड पे लिखते हैं कंसाइनी के अकाउंट में, ठीक है। कंसाइनी अकाउंट दिख रहा है ना आपको, ये लिखेंगे आप क्रेडिट के साइड पर। देखिए दिख रहा है Consignment और ये उसकी कमीशन हो गई, ठीक है। ये आप क्रेडिट साइड पर लिखेंगे। दूसरी चीज आप क्या लिखेंगे, जो भी कंसाइनी ने सेल कर दी, जो भी कंसाइनी ने सेल कर दी वो आप डेबिट साइड पर लिख देंगे, ठीक है, कंसाइनी अकाउंट में। अगर आपने अकाउंट अब तक रिवाइज कर लिया होगा तो यही देख के आपको पता चल रहा होगा, यही चीज अगर आप देख लेंगे तो ही इसी में से आपको पता चल रहा होगा इसमें कंसाइनी अकाउंट की दो एंट्री हैं, एक ये एंट्री और एक ये एंट्री। तो कंसाइनी अकाउंट के अंदर ये दोनों एंट्री आपको दिखानी पड़ेंगी, ठीक है। तो बस याद रखने के लिए ये आपको डेबिट साइड पे लिखाना है जो क्रेडिट में है, और जो आपके डेबिट साइड पे है उसको आप क्रेडिट साइड पर दिखाएंगे, ठीक है। तो यही हो रहा है, ये डेबिट साइड पे और ये क्रेडिट साइड पे। क्रेडिट साइड पे कंसाइनी अकाउंट में एक चीज और आएगी जिसको कहते हैं एडवांस। ये एडवांस अभी हम आगे करेंगे, ठीक है। तो एडवांस जो है वो भी आपका क्रेडिट साइड पर आता है। तो आपकी ये जो सबसे बड़ी थ्योरी थी वो खत्म हो गई। अब बस हम कुछ चीजें और देख लेते हैं। ये वो खर्चे मैंने आपके लिए लिख दिए कि जब ए बी के पास सामान भेजता है तो ए का क्या क्या खर्चा हो सकता है, बी का क्या क्या खर्चा हो सकता है। बी के खर्चे को मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। एक पार्ट है उसके प्रीमाइस में पहुंचने से पहले का खर्चा, ठीक है, उसकी बिल्डिंग में पहुंचने से पहले का खर्चा, और दूसरा है उसकी बिल्डिंग में पहुंचने के बाद का खर्चा। ये मैंने क्यों किया है? ये मैंने इसलिए किया है क्योंकि अब हमें जो चीजें देखनी है वो है कि जो सामान भेजा जा रहा है, जो ए गुड्स भेज रहा है, उन गुड्स की वैल्यू क्या है, वैल्यू क्या है, ठीक है। फिर मैंने आपसे लॉस की बात करी और मैंने आपको एबनॉर्मल लॉस का एग्जांपल दिया, तो लॉसेस के बारे में हमें बात करनी है। और फिर बी की जो कमाई है, कमाई क्या है बी की, कमीशन कमाई है, तो हम कमीशन के बारे में ये तीन चीजें देखनी है। तो ये जो हम बी का खर्चा, बी का खर्चा जो है ये हम दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। वो हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें गुड्स की वैल्यू निकालनी होती है इससे। वो कैसे होती है वो देखिए। अब आप हम पहले निकालेंगे क्लोजिंग स्टॉक का, क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू, यानी कि ए ने 100 सामान बी के पास भेजे थे, बी ने 90 सामान तो बेच दिए, 8 सामान उसके पास अभी बचा हुआ है, 8 सामान जो है उसके पास बचा हुआ है, तो उसके पास कितने रुपए का माल बचा है ये देखना है। बी के पास कितने रुपए का माल पड़ा हुआ है ये अभी हमें देखना है। तो देखिए आप एक खुद ही अनुमान लगाइए, आप हैं, आप ये बिजनेस कर रहे हैं, आपने 100 रुपए की चीज ली और उसको आप बी के पास भेज रहे हैं, और भेजने में बी के पास भेज रहे हैं और भेजने में आपका खर्चा कितना हो गया, आपका खर्चा हो गया 10 रुपए का, ठीक है। फिर ये ये सामान के ऊपर डायरेक्टली आपका सामान के ऊपर खर्चा हो रहा है, इस सामान को वहां भेजने में 10 रुपए का खर्चा हो गया। तो अब आप ये थोड़ी कहेंगे कि आपने दस सौ रुपए का सामान भेजा है, आप तो ये कहेंगे मेरे सामान की वैल्यू 110 रुपए की है।
बी वहां पे बी के पास सामान पहुंचता है, बी उसको अनलोड करा लेता है और उसके यहाँ पे पांच रुपए का खर्चा और हो गया, पांच रुपए का खर्चा और हो गया, ठीक है। ये खर्चा उसकी बिल्डिंग पहुंचने से पहले का खर्चा है, बिल्डिंग पहुंचने से पहले का खर्चा है। तो ये सामान और ये पैसा भी कौन वापस कर रहा है? आप ही वापस कर रहे हैं ना ये पैसा भी। तो आप क्या बोलेंगे कि मुझे ये सामान वहां पे बी तक पहुंचाने में कितने का पड़ रहा है? आप बोलेंगे मुझे 115 का पड़ रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद बी कहता है कि मेरे पास तो वेयर हाउस के अंदर जब मैं स्टोर करता हूं तो मुझे वेयर हाउस का भी खर्चा देना पड़ता है, साथ के साथ में मैं एडवर्टीजमेंट कराता हूं उसका भी खर्चा देना पड़ता है, तो तुम इसके खर्चे को भी अपने स्टॉक की वैल्यू के अंदर ऐड कर लो। तो आप कहते हैं नहीं, ये नहीं ऐड मैं करूंगा। ये क्यों मैं ऐड नहीं करूंगा? क्योंकि ये जो खर्चा है ये खर्चा रिकरिंग नेचर का है, ये खर्चा तो तुझे हर साल हर महीने तुझे ये खर्चा करना ही करना है, ठीक है। मैं सामान भेजूं या ना भेजूं ये खर्चा तो होगा ही होगा। तो अगर मैंने सामान नहीं भी भेजा है तो भी ये खर्चा हो रहा है, तो इसका मतलब क्या है कि इसका मेरे सामान से लेना देना नहीं है, ये खर्चा तो होता रहेगा, ठीक है। याद कराने के लिए बता रहा हूं। ए क्या कह देगा, ए कहेगा कि मैं सामान नहीं भी भेजता तो भी तो तू एडवर्टीजमेंट कराएगा, मैं सामान नहीं भेजता तो भी तो तू वेयर हाउस में स्टोर करेगा कोई ना कोई चीज, वेयर हाउस का रेंट देगा, खाली पड़ा हो तो भी। तो ए कहता है कि इसी वजह से मैं इसको इसको अपने स्टॉक की वैल्यू में नहीं रखूंगा। तो उसके कहने का मतलब क्या है? उसके कहने का मतलब यह है कि मैं स्टॉक की वैल्यू कैसे निकालूंगा। मैं स्टॉक की वैल्यू निकालूंगा, पहले तो मैं ये बताऊंगा कि मेरे गुड्स कितने के आए थे, यानी कि गुड्स की परचेज प्राइस कितनी थी, गुड्स की परचेज प्राइस कितनी थी, जो कि हमारे इस केस में है सौ रुपए की। फिर वो कहता है फिर मैं इन गुड्स को तेरे पास तक पहुंचाने में मेरा दस रुपए का खर्चा हो गया, यानी कि वहां तक पहुंचाने में मेरा कंसाइनर का एक्सपेंस हो गया कुछ, ठीक है। प्लस में उस सामान को जब तू अपनी बिल्डिंग में पहुंचाएगा तो बिल्डिंग में पहुंचाने तक का तेरा भी कुछ खर्चा हो रहा है, बिल्डिंग में पहुंचाने का तेरा भी कुछ खर्चा हो रहा है। तो कंसाइनी का एक्सपेंस, कंसाइनी का एक्सपेंस जब तक कि वो बिल्डिंग में ना पहुंच जाए, ठीक है। तो बिल्डिंग में पहुंचने तक का जितना भी खर्चा होगा वो सारा का सारा स्टॉक की वैल्यू के अंदर जोड़ा जाएगा, सारा का सारा स्टॉक की वैल्यू के अंदर जोड़ा जाएगा, ठीक है। तो यही स्टॉक की वैल्यू है और यही आपके क्लोजिंग स्टॉक की भी सेम वैल्यू हो जाएगी। तो कैसे निकालेंगे आप इसको? निकालेंगे कि आपका जो भी जैसे आठ सामान बचा है तो इन आठ सामान का परचेज प्राइस कितना था, ठीक है, purchase price of unsold goods plus में इन आठ सामान को लोड करा के, पैक करा के, ट्रांसपोर्ट करा के जो भेजा वो, प्लस में तूने इन आठ सामान की अनलोडिंग कराई वो, अनलोडिंग करा के अपने प्रीमाइस तक पहुंचाया वो, ये वाला खर्चा भी मैं इसके अंदर जोड़ दूंगा। तो proportionate expense till the goods reach consignee's premise, यानी कि कंसाइनी के प्रीमाइस में पहुंचने के बाद जो भी खर्चा होगा वो मेरे स्टॉक की वैल्यू में नहीं जुड़ेगा, ये वो कह देता है, ठीक है। तो यहां पे एक बारी मैं फिर से और बताता हूँ थोड़ा सा और सिंपल करने के लिए। आप खर्चे को तीन पार्ट में डिवाइड कर लीजिए, ठीक है, एक चार पार्ट में कर लेते हैं। एक तो आपके गुड्स का ये परचेज प्राइस, जितने का आपने सामान खरीदा वो, अब तीन पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। एक पार्ट है ए से लेके बी तक पहुंचने में, ठीक है, दूसरा पार्ट है बी के पास से उसके वेयर हाउस तक पहुंचने में, ठीक है, ए से लेके बी तक पहुंचने में, फिर बी से लेके वेयर हाउस तक पहुंचने में, और फिर है वेयर हाउस में या फिर उसके प्रेमाइस में पहुंचने के बाद का। ये तीन खर्चे हो गए। तो आप इन तीनों खर्चों को, यानी कि ए से लेके बी तक पहुंचने में आपका पैकिंग, लोडिंग, ट्रांसपोर्ट वो वाला खर्चा, ये वाला खर्चा आ जाएगा, प्लस में बी के पास बी बी के पास पहुंचने के बाद से उसके प्रेमाइस में पहुंचने तक का जो भी खर्चा होगा, चाहे वो ट्रांसपोर्ट का हो, अनलोडिंग का हो, कोई भी हो, वो खर्चा आपके स्टॉक की वैल्यू के अंदर जोड़ा जाएगा। तो सौ रुपए तो हो ही गए, प्लस में ये वाला, इसको मैं एक्स मान लेता हूं, प्लस में ये वाला, इसको मैं वाई मान लेता हूं। ये जो जेड वाला खर्चा है, जेड वाले खर्चे को नहीं जोड़ा जाएगा। तो इसी तरह का आपसे क्वेश्चन आ जाएगा कि स्टॉक की वैल्यूएशन करने में प्रीमाइस में पहुंचने वाला, प्रीमाइस में पहुंचने के बाद वाला खर्चा भी देखा जाता है, तो आप बोल दोगे नहीं, वो नहीं देखा जाता, प्रीमाइस में पहुंचने से पहले का खर्चा देखा जाता है। क्या एडवर्टीजमेंट का खर्चा आपके स्टॉक की वैल्यू में जोड़ा जाता है? नहीं, क्योंकि एडवर्टीजमेंट उसके प्रीमाइस में पहुंचने के बाद की जाती है, ठीक है। तो यही स्टॉक की वैल्यूएशन का भी तरीका है और यही क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यूएशन का भी तरीका है। I hope ये क्लियर हो गया होगा, आपको याद तो हो ही गया होगा कम से कम। अब जो कंसाइनी है, वही कंसाइनी के दो तरह के खर्चे होते हैं, एक तो रिकरिंग खर्चा और एक नॉन रिकरिंग खर्चा। रिकरिंग खर्चा वो है जो कि हर बारी हर महीने होता ही रहेगा, जैसे एडवर्टीजमेंट पे, वेयर हाउस पे, तो स्टॉक की वैल्यूएशन में इनको कभी भी कंसिडर नहीं करते। दूसरा है नॉन रिकरिंग। नॉन रिकरिंग आपकी स्टॉक की वैल्यू में जोड़ा जाता है, इसका एग्जाम्पल ट्रांसपोर्टेशन और अनलोडिंग, ठीक है। ये दो तरह के खर्चे इसमें जोड़े जाते हैं। अगर क्वेश्चन के अंदर बाइफर्केशन नहीं दे रखा, मतलब अगर ऐसे बोल दिया कि सौ रुपए का खर्चा हुआ कंसाइनी का, तो आप उस सौ रुपए को रिकरिंग ही मान के चलेंगे, ठीक है। एक्सपेंस को हमेशा अगर कुछ नहीं लिखा होता तो फिर आप उसको रिकरिंग मानेंगे। फिर उसके बाद valuation of abnormal loss, loss loss की बात करते हैं अब। लॉस जो है, मैंने आपसे कहा था सौ रुपए, सौ सामान माने मान लीजिए पहुंचे, सौ में से नब्बे सामान वो बेच दिया, आठ सामान उसके पास अभी भी बचा हुआ है, दो सामान उसका चोरी हो गया। तो अगर आपसे कोई कहे कि ये बता दो कि कितने का सामान चोरी हो गया, कितने का लॉस हो गया, कितने का ऐसा लॉस हो गया जो कि एबनॉर्मल था, कितने का ऐसा लॉस हो गया जो कि एबनॉर्मल था, अगर आपसे कोई ये पूछे तो आप कैसे जवाब देंगे? आप पहले उससे पूछेंगे, पहले तो मुझे ये बताओ लॉस हुआ कहाँ है, जो चोरी है वो चोरी कहाँ हुई है। ए ने सामान भेजा बी तक, अगर सामान यहीं पे ही चोरी हो गया तो उसको भी तो हम कहेंगे कि एबनॉर्मल लॉस है, उसको भी कहा जाएगा कि वो एबनॉर्मल लॉस है। सामान यहाँ से यहाँ तक जा रहा था, ट्रक का एक्सीडेंट हो गया और कुछ सामान गिर गया, तो वो भी एबनॉर्मल लॉस है, ठीक है। तो ये वाला, ये जो एबनॉर्मल लॉस हुआ है ये रास्ते में ही हो चुका है, बी के पास तक पहुंचा ही नहीं। तो स्टॉक की वैल्यू आप कैसे निकालेंगे? स्टॉक की वैल्यू मान लीजिए दो, दो चीजें आपकी रास्ते में ही चोरी हो गई, तो आप क्या कहेंगे, दो रुपए का जो भी परचेज प्राइस था वो, सॉरी, जो दो चीजें चोरी हो गई उन दो चीजों का जो भी परचेज प्राइस था, परचेज प्राइस था वो उसकी वैल्यू में जुड़ जाएगा, ठीक है। आपसे कोई पूछे कितने का नुकसान हो गया, तो पहले तो आप ये बोलेंगे भाई दो रुपए के तो वो सामान खरीदा ही था मैंने, ठीक है, दो सामान मैंने दो रुपए के खरीदे ही थे, तो दो रुपए का तो सीधा सीधा नुकसान है। फिर उसके बाद उसको भेजने पे, उसको भेजने पे ए का कुछ खर्चा हो रहा है, उसने उसकी पैकिंग कराई होगी, उसने उसको लोड कराया होगा, उसने उसका ट्रांसपोर्ट कराया होगा, तो उसका ये वाला खर्चा भी हो रहा है, तो उसका कंसाइनर का कुछ और भी खर्चा हो रहा है। तो कोई आपसे पूछे कि आपका जो दो, दो सामान आपके रास्ते से चोरी हो गए, इस चोरी की वजह से आपका कितना एबनॉर्मल लॉस हो गया, तो आप क्या कहेंगे, देखो दो सामान मेरे दो रुपए के आए थे तो दो रुपए का सीधा नुकसान हुआ, प्लस इन दो सामान की पैकिंग कराने पे मेरा पॉइंट पाँच पैसे का खर्चा आता था, इन दो सामान को लोड कराने पे मेरा पॉइंट तीन पैसे का सामान आता था, इन दो खर्चों को ट्रांसपोर्ट कराने में मेरा पॉइंट दो पैसे का खर्चा आता था, तो ये टोटल मिला के मेरा एक रुपए का खर्चा और हुआ है, ए बोलेगा, ठीक है। तो टोटल खर्चा कितने का, तीन रुपए का मेरा टोटल खर्चा हो गया। यहां पे क्या हमने जो बी का खर्चा होता है वो जोड़ा? नहीं। क्यों नहीं जोड़ा? क्योंकि जो सामान है वो तो रास्ते से चोरी हो गया, वो बी तक तो पहुंचा ही नहीं। जब सामान बी के पास पहुंचा ही नहीं तो क्या बी उस सामान के ऊपर कोई खर्चा कर सकता है? नहीं कर सकता। तो इसीलिए अगर आपका जो लॉस हो रहा है, एबनॉर्मल लॉस, वो रास्ते में हो रहा है, तो उस सामान की वैल्यू में बी के खर्चे को नहीं जोड़ा जाता, ठीक है, कंसाइनी के एक्सपेंस को नहीं लिया जाता, ठीक है। ये आपको याद रखना है और इसके ऊपर आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वैल्यूएशन में कौन सा खर्चा जोड़ते हैं और कौन सा नहीं जोड़ते हैं। अब अगर आपसे बोलें कि जो एबनॉर्मल लॉस हुआ है वो बी के यानी कि कंसाइनर के प्रीमाइस पे पहुंचने के बाद हुआ है, तो इसमें आप क्या-क्या जोड़ेंगे? एक तो जितना भी सामान चोरी हो गया उस सामान की वैल्यू, दूसरा उस सामान को ए, उस सामान के ऊपर ए ने जो भी एक्स्ट्रा खर्चा किया है बी तक पहुंचाने का वो आ गया, प्लस में बी ने जो भी, बी ने जो भी खर्चा किया है उसको अपनी प्रीमाइस तक पहुंचाने का, ठीक है, ये वाला, ये वाला नहीं, प्रीमाइस पहुंचने के बाद चोरी होता है तो नहीं, प्रीमाइस से पहले वाला, ठीक है। तो सारा का सारा खर्चा कंसाइनी का जो कि नॉन रिकरिंग नेचर का है, रिकरिंग वाले को नहीं जोड़ते यहाँ पे भी। तो ये आपकी वैल्यूएशन ऑफ एबनॉर्मल लॉस हो गई।
तो अब सवाल होता है कि एबनॉर्मल लॉस हो गया तो क्या कोई नॉर्मल लॉस भी होता है? नॉर्मल लॉस भी होता है। नॉर्मल लॉस का एग्जाम्पल क्या है? मान लीजिए मेरी पेट्रोल की इंडस्ट्री है या फिर कोई स्पिरिट बनाता हूं मैं, स्पिरिट की इंडस्ट्री है, तो आपको पता है कि जो ये पेट्रोल स्पिरिट वगैरह होती हैं ये इवेपोरेट होती हैं। तो मान लीजिए मेरी जो इंडस्ट्री है, मेरी इंडस्ट्री को पता है कि अगर मैं अगर मैं 100 लीटर पेट्रोल भेज रहा हूं, अगर मैं 100 लीटर भेज रहा हूं तो चाहे मैं कुछ भी कर लूं, वो अगर 10 किलोमीटर तक किसी ट्रक में जाएगी तो जब वो अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंचेगी तो वो सिर्फ 90 लीटर रह जाएगी, 10 लीटर इवेपोरेट हो जाती है। ये मेरी पूरी की पूरी इंडस्ट्री को पता है कि ये तो खर्चा होना ही होना है, ये वाला जो लॉस है, ये वाला जो मेरा नुकसान है, ये जो मेरा लॉस है, ये हर हाल में होना है क्योंकि ये उसकी इंडस्ट्री की एक कैरेक्टरिस्टिक है। तो इस खर्चे को क्या मैं अकाउंट्स में दिखाता हूं, क्या मैं इसको कंसाइनमेंट अकाउंट में दिखाता हूं? मैं इसको नहीं दिखाता। क्यों? क्योंकि मुझे पहले से ही पता है, मुझे पहले से पता है कि अगर मैं सौ रुपए का सौ लीटर पेट्रोल, सौ रुपए का सौ लीटर पेट्रोल दस किलोमीटर की दूरी पर भेज रहा हूं तो वो वहां पे पहुंचने के बाद नब्बे लीटर ही रह जाएगा। तो मैं क्या करूंगा, मैं पहले से ही बोल के रखूंगा कि मेरा जो सौ, सौ लीटर, मेरा जो सौ रुपए खर्च हुए हैं, मेरे सौ रुपए नब्बे लीटर पे ही खर्च हुए हैं। मैं बोलूंगा ही नहीं कि मेरे सौ लीटर पे खर्च हुए हैं, क्योंकि ये इंडस्ट्री ने स्टैंडर्ड बना रखा है, ठीक है। तो नॉर्मल लॉस क्या होता है? नॉर्मल लॉस होता है इंडस्ट्री बेस्ड लॉस होता है जिसको आप अवॉइड कर ही नहीं सकते। जब आप इसको अवॉइड कर ही नहीं सकते और आपको पता है कि आपकी इंडस्ट्री में ये नुकसान होना ही होना है, तो आप पहले से अपनी डिसीजन मेकिंग के अंदर उस नुकसान को पहले से ही दिखा के चलते हो। जब आप पहले से ही दिखा के चलते हो, यानी कि आपने सौ रुपए का सौ लीटर पेट्रोल खरीदा था, लेकिन आप क्या बोलेंगे कि मैंने सौ रुपए का नब्बे लीटर खरीदा है, क्योंकि दस लीटर आपको पता है उड़ जाना है। तो आप पहले से ही बोल के चल रहे हैं कि नब्बे लीटर खरीदा है। तो इसलिए आप जब पहले से ही उसकी उसके इफेक्ट को अकाउंट कर लेते हैं तो आपको कंसाइनमेंट अकाउंट के अंदर उसको दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं होती, तो नो ट्रीटमेंट हो जाएगा, ठीक है। पर यूनिट कॉस्ट क्या आ जाएगी, टोटल कॉस्ट अपॉन में ये है, ठीक है, सिंपल सा। अब हम देखते हैं कमीशन। कमीशन भी बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तीन तरह की कमीशन हमें देखनी है, तीन तरह की कमीशन होती है। एक तो ऑर्डिनरी कमीशन, इसके बारे में आपको ज्यादा नहीं जानना, ठीक है। कमीशन कौन देगा? ए देगा बी को। डेल क्रेडिट कमीशन के अंदर क्या होता है, देखिए जब बी के पास सामान पहुंच गया तो बी अब इसको बेचने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो जो भी सामान ये बेचता है, मैंने आपको पहले क्या बोला था, ट्रांजैक्शन दो तरह की हो सकती है। मान लीजिए बी ने ये सामान बेचा किसी आदमी को, इस सामान ने तुरंत इसको पैसे दे दिए, तो इसको इसको कहेंगे हम कैश ट्रांजैक्शन। इसने दूसरा सामान बेचा दूसरे आदमी को और उसने उससे कहा कि भाई मेरे पास पैसे नहीं है, मुझसे कल ले जाइयो।
जिसको कहते हैं क्रेडिट ट्रांजैक्शन। और बिजनेस के अंदर क्रेडिट ट्रांजैक्शन बहुत सारी होती हैं, ठीक है। तो ये दो तरह की ट्रांजैक्शन होती है। तो डेल क्रेडियर में क्या होता है, ए जो है वो बी को एनकरेज करता है कि तू क्रेडिट पे, क्रेडिट पे और सामान बेच। तो बी कहता है, बी कहता है कि मैं क्रेडिट पे और सामान क्यों बेचूं, इससे तो आपको नुकसान हो सकता है। बी ए को बोलता है कि इससे तो आपको नुकसान हो सकता है, हो सकता है कि मैंने उसको उधारी पे बेच दिया और उसने वो उधारी चुकाई नहीं, वो जो डेट था, वो जो उधार था, वो जो डेट था वो बैड बन गया, बैड डेट हो गया। तो ए कहता है एक काम कर, मैं तुझे कह रहा हूं तू क्रेडिट पे बेच, लेकिन मैं रिस्क नहीं लूंगा, मैं तुझे बदले में ज्यादा पैसे दे दूंगा। ए बी से कहता है मैं तुझे हाई कमीशन दे दूंगा, कमीशन जो है मैं तुझे थोड़ी ज्यादा दे दूंगा, लेकिन मैं कोई रिस्क नहीं लूंगा। तो अगर तुझे मंजूर है तो तू ऐसे आदमियों को ढूंढ ले, ऐसे आदमियों को ढूंढ ले जो कि थोड़े रिलायबल हों, और फिर उनके साथ तू क्रेडिट ट्रांजैक्शन कर ले। तो बी जो है ऐसे आदमियों को ढूंढने की कोशिश करेगा जो कि रिलायबल है और उसके साथ क्रेडिट ट्रांजैक्शन करेगा, ताकि जो उसकी कमीशन है उसको ज़्यादा कमीशन मिल जाए। नॉर्मल सेल में, नॉर्मल ऑर्डिनरी कमीशन के अंदर हो सकता है वो दो परसेंट दे रहा हो, डेल क्रेडिटर के अंदर हो सकता है उसको तीन परसेंट मिल जाए, कमीशन तीन परसेंट मिल जाए, ठीक है। लेकिन इसके अंदर बी जो है, रिस्क बी का होता है, रिस्क बी का होता है, यानी कि अगर वो ऐसे आदमियों को ढूंढ के लाता है जो कि उधार नहीं चुका पाते और बैड डेट बनता जाता है, बैड डेट बनता जाता है, तो वो रिस्क कौन झेलेगा? वो रिस्क बी झेलेगा, यानी कि कंसाइनी झेलेगा। कंसाइनर रिस्क नहीं लेता है। कंसाइनर कहता है भाई देख मैं तुझे ज्यादा कमीशन दे सकता हूं पर मैं रिस्क नहीं ले सकता, ठीक है। मैं तुझे बोल रहा हूं कि तू उधार पे दे, तो तू अपने आदमी ढूंढ ले जो कि फेथफुल हो, जिन पे तू भरोसा कर सके, और उन्हें बेच दे। अगर तू ऐसे आदमियों को ढूंढ लेता है जिनको तू भरोसा कर सकता है और वो भरोसे वाले आदमी भी उधार नहीं चुका रहे, तो रिस्क तेरा। तो डेल क्रेडिट कमीशन क्या होती है, ये बूस्ट करती है क्रेडिट सेल्स को, लेकिन जो रिस्क है बैड डेट का वो किसके पास होता है, कंसाइनी के पास होता है, कंसाइनर के पास नहीं होता, ठीक है। तो ये जो बैड डेट्स हैं इनको कौन बियर करता है, इनको कंसाइनी बियर करेगा। तो जब कंसाइनी बियर करेगा तो क्या कंसाइनर अपनी बुक के अंदर बैड डेट्स लिखेगा? नहीं। तो बैड डेट्स को कंसाइनर की बुक के अंदर नहीं लिखा जाता है, बैड डेट्स को कंसाइनी की बुक के अंदर लिखते हैं। और कंसाइनी कैसे लिखता है, कंसाइनी अपनी बुक के अंदर कहीं ना कहीं लिख रहा होगा कि मुझे इतनी कमीशन आने वाली है। मान लीजिए वो बुक के अंदर लिख रहा है मेरे पास पांच सौ रुपये इस महीने कमीशन आने वाली है। फिर एकदम से उसे याद आया, अरे पर मैंने तो डेल क्रेडिटर पे ले रखा है, यानी कि जितना भी बैड डेट है वो बैड डेट का भुगतान भी मुझे करना पड़ेगा। तो मान लीजिए उसके सौ रुपए जो हैं वो खराब उधार हो गया उसका सौ रुपए का, तो वो अपनी बुक्स के अंदर क्या रिकॉर्ड करेगा, वो अपनी बुक्स के अंदर रिकॉर्ड करेगा 500 कमीशन आनी थी, सौ रुपए का बैड डेट हो गया, चार सौ रुपए की मेरे पास नेट कमीशन बची, तो वो अपनी बुक के अंदर नेट कमीशन के अंदर दिखा देता है बैड डेट को। ठीक है, तो ये तो डेल क्रेडियर है। अगर डेल क्रेडियर नहीं होती, अगर डेल क्रेडियर नहीं होती तो बैड डेट को कौन झेलता है? ठीक है, मान लीजिए ए और बी की नॉर्मल डील हो रखी है, बी जो है वो सेल कर रहा है, बी कुछ सेल कैश पे कर रहा है, कुछ सेल क्रेडिट पे कर रहा है। ये जो दोनों के दोनों हैं ये नॉर्मल या नॉर्मल जो कमीशन होती है उसी मॉडल पे काम कर रहे हैं, डेल क्रेडियर पे नहीं कर रहे। तो इस केस में अगर जो बी ने उधार दिया है ये बैड डेट बन जाता है, ये अगर बैड डेट बन जाता है तो इसको कौन झेलता है? अगर डेल क्रेडियर नहीं है तो बैड डेट को कौन झेलता है? तो कंसाइनर झेलता है। अगर del creditor is not provided तो कंसाइनर बियर करता है इस खर्चे को। ठीक है, एक होती है ओवरराइडिंग कमीशन, तीन तरह की कमीशन, एक तो हमने सबसे पहले देखी जिसमें कुछ भी नहीं है, एकदम नॉर्मल कमीशन। दूसरी डेल क्रेडियर, क्रेडिट सेल्स को बूस्ट करने के लिए। ओवरराइडिंग कमीशन क्या होती है? ओवरराइडिंग कमीशन होती है कंसाइनी को मोटिवेट करने के लिए कि वो ज्यादा वैल्यू पे बेचे, यानी सौ रुपए का सामान उसने बी के पास भेजा था, बी को वो मोटिवेट करता है कि देख दो परसेंट तो तेरे को कमीशन में वैसे ही दे रहा हूं, ठीक है, दो परसेंट वैसे ही दे रहा हूं, अगर तू इस सामान को एक सौ दस रुपए से ऊपर बेच देगा तो जितना भी ऊपर बेचेगा तू, मान लीजिए तूने एक सौ पचास का बेचा तो चालीस रुपए ऊपर भेजे ना, तेरे को इस चालीस रुपए पे एक परसेंट की कमीशन और दूंगा, यानी कि उसको ये ज्यादा से ज्यादा दाम पे बेचने के लिए मोटिवेट करता है। ठीक है, अगला टॉपिक हमें एडवांस देखना है। एडवांस के अंदर क्या होता है, ए जो है वो बी के पास, बी के पास सौ रुपए का सामान भेज रहा है। ए बी से क्या कहता है, देख मैं सौ रुपए का सामान भेज रहा हूँ, दस रुपए का खर्चा हो गया यहाँ पे दस का, तो वो कहता है कि लगभग एक सौ बीस रुपए की वैल्यू है मेरे सामान की, तू इस सामान को कम से कम डेढ़ सौ रुपए में आगे बेच सकता है। तो एक काम कर, मैं तुझे ये एक सौ बीस रुपए की वैल्यू का सामान भेजूंगा, पर तू मेरे को कुछ एडवांस जमा करा दे, तू इसको डेढ़ सौ रुपए में बेच सकता है ना, तो एक काम कर पचास रुपए मेरे पास पहले से ही जमा करा दे, तू अपने ये डेढ़ सौ रुपए के बेचता रहियो, बदले में जो कमीशन तुझे देनी होगी, ठीक है, जो कमीशन बी ने क्या किया, इस सामान को डेढ़ सौ रुपए के सामान उसने बेच दिया, फिर वो ए को बताता है कि भाई मैंने तुम्हारा डेढ़ सौ का सामान बेच दिया, ए जो है उसको बदले में कमीशन देता है। ठीक है, तो ए क्या कहता है, तू जब सामान बेच देगा तेरे पास पैसे आए होंगे, तू उसमें से पचास रुपए अपने पास रख लियो, बाकी मुझे दे दियो, और बाकी जो भी कमीशन बचेगी मैं तुझे दे दूंगा। तो एडवांस बेसिकली क्या है, ए बी से कहता है कि कुछ रुपए तू मुझे पहले से दे के रख ले, इन पैसों को, इन पैसों को तू अपनी कमीशन के रूप में काट लियो, अपनी कमीशन के रूप में काट लियो जब भी तू सामान बेचेगा तब। सिंपल सा। एडवांस क्या है, एडवांस कंसाइनी देता है, कंसाइनर कभी कभी इंसिस्ट करता है कि तू एडवांस में मुझे पैसे दे दे, ठीक है, जैसे तेरे पास सामान पहुंच जाए मेरे को पचास रुपए दे दियो, तू सामान बेच के, एक बार फिर से बताता हूँ, ए जो है इसने सौ रुपए का सामान बी तक पहुंचा दिया, ठीक है, अगर बी इस सामान को डेढ़ सौ रुपये का बेच देता है तो ये जो डेढ़ सौ रुपये ये तो ए के पास पहुंच जाते हैं डेढ़ सौ रुपये, और बदले में ए क्या करता है, बी को क्या देता है, कमीशन देता है, कमीशन देता है। मान लेते हैं कमीशन है इसकी, कमीशन है इसकी साठ रुपये मान लेते हैं कमीशन है, ठीक है। तो ए क्या कहता है, ए कहता है कि तू मुझे पचास रुपये एडवांस दे दे, ठीक है। ए ने कह दिया कि जैसे ही तेरे पास सामान पहुंच जाए मुझे पचास रुपये दे दियो, मुझे पचास रुपये दे दियो। फिर उसके बाद तू सामान बेचता रह और जो तूने एडवांस दिया है, ठीक है, बी जो है सामान बेचेगा, सामान बेच के बी के पास डेढ़ सौ रुपये आ गए, ठीक है। ये डेढ़ सौ रुपये उसे ए को पहुंचाने थे, तो बी क्या करेगा, अपने ये जो एडवांस उसने ए को दे रखा है उसको अपने पास रख लेगा और सौ रुपये ए के पास पहुंचा देगा। कितने पहुंचा देगा, सौ रुपये ए के पास पहुंचा देगा। और फिर ए जो है, जो भी बी की कमीशन बचती है, दस रुपये बचती है ना, दस रुपये और दे देगा। तो ये एडवांस का कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। ज़्यादा बहुत ज़्यादा डिटेल में जाना नहीं है, बस इसमें आपको ये याद रखना है कि जैसे ही बी जो है सेल कर देता है, उसकी जो एडवांस है वो पूरी तरह से उसको वापस हो जाती है। दूसरा कॉन्सेप्ट आता है इसमें सिक्योरिटी का। सिक्योरिटी किस लिए होती है कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि वो सामान लेके गायब ही हो गया, सामान लेके गायब ही हो गया। तो ए क्या करता है, ए बी से कह देता है कि तू मेरे पास कुछ सिक्योरिटी जमा करा दे, मैं तुझे सौ रुपये का सामान दे रहा हूं, बदले में तू पचास रुपये मेरे पास एज सिक्योरिटी जमा करा दे। जब तू सारा का सारा सामान बेच देगा, ये वर्ड याद रखना, जब तू सारा का सारा सामान बेच देगा, मैं तुझे तेरी कमीशन, मैं तुझे तेरी कमीशन प्लस में तेरी सिक्योरिटी दोनों के दोनों वापस कर दूंगा। पर अगर ऐसा हुआ कि तू सौ रुपए का सामान ले गया और तूने नब्बे रुपए का ही बेचा, दस रुपए का सामान अभी रहता है, तो मैं तुझे सिर्फ नब्बे रुपए की कमीशन दूंगा, और जब तू ये बाकी का दस सामान भी बेच देगा तब तेरी सिक्योरिटी वापस मिलेगी और इन दस रुपए पे कमीशन भी मिल जाएगी, ठीक है। यानी कि सिक्योरिटी कब मिलती है वापस, जब पूरा का पूरा सामान बिक जाता है। जब तक पूरा सामान नहीं बिकता तब तक सिक्योरिटी का सिर्फ कुछ हिस्सा वो वापस करता है। इतना आपको इसके अंदर याद रख लेना है कि सिक्योरिटी पूरी तरह से नहीं होती, सिर्फ प्रोपोर्शनेट सिक्योरिटी वापस की जाती है। यानी जितना सामान बिकान बिकने से रह गया उतने की सिक्योरिटी वो अपने पास जमा रखता है, ठीक। ये बस इतना कॉन्सेप्ट आपको देखना है। मैं आपको इन सब के जर्नल एंट्रीज भी दे दूंगा, पर मेरी तरफ से यही होगी कि अगर समझ आए तो समझिएगा, वरना आप उसके ऊपर ज़्यादा ना ऑब्सेस करें, क्योंकि जर्नल एंट्री वैसे भी वो नहीं पूछेगा, और अगर पूछेगा भी तो इस चैप्टर से नहीं पूछनी चाहिए, थोड़ी ज़्यादा ही कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी। इसको समझाना भी छोटे टाइम पीरियड के अंदर मुश्किल है, और आप उसको समझ पाएंगे वो भी थोड़ा सा डिफिकल्ट है, ठीक है। कॉमर्स बैकग्राउंड के अंदर तो खैर कोई दिक्कत है ही नहीं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, दोस्तों के साथ शेयर करें, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमारे लेक्चर्स की कंबाइंड PDF का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगला टॉपिक हमारा branch accounting का है। ये भी बहुत ही ज़्यादा टेक्निकल टॉपिक है, इसलिए हम इसके बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे, हम इसकी थ्योरी के ऊपर कंसंट्रेट करेंगे, ठीक है।
तो इसका भी कॉन्सेप्ट वही है कि एक आदमी है, एक बिजनेस है जो अपने आप को एक्सपेंड करना चाहता है दूसरी जगहों पे। तो मान लीजिए एक आदमी था या फिर बिजनेस ले लेते हैं ए लिमिटेड। ए लिमिटेड दिल्ली के अंदर था और वो चाहता है कि ये मेरा हेड ऑफिस बन जाए और मैं बाकी स्टेट्स के अंदर, बाकी जगहों के अंदर भी अपनी ब्रांचेस खोल लूँ। ये जो है अपनी ब्रांचेस खोलना चाहता है। हो सकता है ये ब्रांच को इंडिया से बाहर भी, यूएस के अंदर मान लीजिए ये अपनी ब्रांच खोलना चाहता है, तो ये फॉरेन ब्रांच भी खोल सकता है। तो हर एक ब्रांच, ये जो वो ब्रांच खोलेगा, ये हर एक ब्रांच अपने आप में एक नया प्रॉफिट सेंटर है। हर ब्रांच उसके लिए प्रॉफिट कमाने का काम करना चाहिए, ठीक है। तो हर एक ब्रांच जो है उसको वो एक सेपरेट प्रॉफिट सेंटर की तरह ट्रीट करता है और ब्रांच की हर एक एक्टिविटी, सारी की सारी एक्टिविटी जो है वो हेड ऑफिस के कंट्रोल में होती है और उसी की डायरेक्शंस होती है। ब्रांच जो है वो इंडिपेंडेंटली ज़्यादा काम नहीं कर सकती। तो branch accounting क्यों डेवलप की? देखिए ये हेड ऑफिस है और इसकी ये ढेर सारी ब्रांचेज हैं। तो हेड ऑफिस भी तो ये जानना चाहेगा कि मैं दिल्ली के अंदर मेरी हेड ऑफिस है, मेरी मुंबई की ब्रांच अच्छा काम कर रही है या नहीं कर रही। इस ब्रांच के ऊपर कुछ ना कुछ खर्चा हो रहा होगा, लोगों को हायर किया होगा, सामान भेजता होगा, तो यहाँ पे भी खर्चा हो रहा है। अगर ये लॉस में ही जा रही है हमेशा, तो हेड ऑफिस को ये निर्णय भी तो लेना होगा, ये डिसीजन लेना होगा कि मुझे मुंबई की ब्रांच को बंद कर देना चाहिए। तो उस केस में हेड ऑफिस को ये जानने की बहुत ज़रूरत है कि मुंबई की जो ब्रांच है उसका प्रॉफिट एंड लॉस क्या हो रहा है, उसका प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है। तो इसीलिए वो क्या करेगा, वो इस ब्रांच का एक अकाउंट बनाने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो वो अकाउंट बनाने के ही हम अलग-अलग तरीके देखेंगे और इस पूरी के पूरी जो स्टडी होती है इसको branch accounting कहा जाता है। तो जो ब्रांच अकाउंट्स हैं वो हम क्यों बनाते हैं? ताकि हम ब्रांच का प्रॉफिट एंड लॉस निकाल सकें, हम देख सकें कि उसकी फाइनेंशियल पोजीशन क्या है। हेड ऑफिस को पता होना चाहिए कि किस ब्रांच की कितनी कैश या स्टॉक रिक्वायरमेंट है, वो कैसा परफॉर्म कर रही है। साथ ही साथ ब्रांच की ऑडिटिंग होती है, उस ऑडिटिंग के लिए भी हमें रिकॉर्ड्स की ज़रूरत होती है, तो उसके लिए भी ब्रांच अकाउंट्स बनाए जाते हैं। तो जब ब्रांचेज हैं वो हम दो तरीके से क्लासीफाई कर सकते हैं, या तो इनलैंड ब्रांच होगी या फिर फॉरेन ब्रांच। इनलैंड ब्रांच वो है जो एक ही देश के अंदर है, मतलब हेड ऑफिस भी इंडिया के अंदर है और उसकी ब्रांच जो है वो भी इंडिया के अंदर है, पर लोकेशन इनकी अलग-अलग हो सकती है, ठीक है। दूसरी फॉरेन ब्रांच जो है, दूसरी क्लासिफिकेशन वो है कि उसका हेड ऑफिस इंडिया के अंदर है और उसकी जो ब्रांच है वो दूसरे देश में है। हम यूएस का एग्जांपल लेके चल लेते हैं, तो वो फॉरेन ब्रांच हो जाएगी। फॉरेन ब्रांच हमेशा इंडिपेंडेंट होती है। इसका क्या मतलब है, देखिए यहां से आप समझते हैं इसका मतलब। इनलैंड ब्रांच जो है वो दो तरह की हो सकती है, या तो डिपेंडेंट होगी या फिर इंडिपेंडेंट होगी। अगर ब्रांच, अगर जो ब्रांच है वो अपनी अकाउंटिंग खुद कर रही है, अपन ब्रांच जो है उसने खुद ही अपनी बुक्स बना रखी है और उस बुक के अंदर वो अपना हिसाब किताब रख रही है, तो वो इंडिपेंडेंट ब्रांच कहलाई जाती है। और अगर ब्रांच ऐसी है कि जिसका हिसाब किताब हेड ऑफिस खुद रख रहा है। हेड ऑफिस खुद हिसाब किताब रखता है कि मैं कितना सामान भेज रहा हूँ, कितना ब्रांच के पास अभी एसेट पड़ा है, ब्रांच की कितनी लायबिलिटीज हैं, हर एक चीज का हिसाब किताब हेडक्वार्टर खुद मेंटेन करता है। तो ऐसी ब्रांचेस जिनका अकाउंटिंग जो है वो हेड ऑफिस कर रहा है उनको डिपेंडेंट कहा जाता है, ठीक है। तो और जो वैसी वाली हैं जो अपना बुक्स जो हैं खुद मेंटेन करती हैं उनको इंडिपेंडेंट कहते हैं। तो सारी की सारी फॉरेन ब्रांचेस इंडिपेंडेंट होती हैं, वो डिपेंडेंट नहीं होती। यानी कि जो फॉरेन ब्रांच होगी वो अपने अकाउंट्स को खुद मेंटेन करेगी। तो अब जो हमने एग्जांपल लिया था कि एक हेड ऑफिस जो है वो इंडिया के अंदर है और ब्रांच जो है वो यूएस के अंदर है, और ये इंडिपेंडेंट होगी, यानी कि यूएस की ब्रांच अपनी अकाउंटिंग खुद मेंटेन कर रही होगी। तो यूएस के अंदर यूएस की ब्रांच जब खुद अकाउंटिंग मेंटेन करेगी तो वो डॉलर के अंदर करती है। किसके अंदर? डॉलर के अंदर करेगी। ऐसी यूरोप के अंदर होती तो वो यूरो के अंदर कर रही होती, ठीक है। तो जो फॉरेन ब्रांच है वो उसी देश की करेंसी में अपने अकाउंट को मेंटेन कर रही है। वो अपने अकाउंट को मेंटेन करके अपने अकाउंट्स की जो इंफॉर्मेशन है वो हेड ऑफिस तक पहुंचा देती है। हेड ऑफिस फिर क्या करता है, वो जो इंफॉर्मेशन उसने पहुंचाई है उसका जो ट्रायल बैलेंस है वो होगा डॉलर में, वो उस डॉलर वाले डॉलर वाले हिसाब किताब को रुपए के अंदर कन्वर्ट करता है। और इस कन्वर्जन में कौन हेल्प करता है, इस कन्वर्जन में अकाउंटिंग के कुछ स्टैंडर्ड्स हैं, ए एस इलेवन, आप बस ये याद रखिए कि कौन हेल्प करता है, ए एस इलेवन हेल्प करते हैं इस कन्वर्जन में कि फॉरेन करेंसी में जो इंफॉर्मेशन हमें है उसको हम जब अपनी करेंसी के अंदर कन्वर्ट करते हैं तो ए एस इलेवन के जो भी स्टैंडर्ड्स हैं उनको फॉलो किया जाता है, ठीक है। तो फॉरेन ब्रांच क्या है, वो अपने अकाउंट खुद बनाती है और फॉरेन करेंसी के अंदर बनाती है, और जब ये फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन हेड ऑफिस को रिसीव होती है तो वो उसको कन्वर्ट करता है अपनी होम करेंसी के अंदर, ठीक है। ट्रायल बैलेंस को हेड ऑफिस अपनी बुक्स के अंदर तभी इनकॉर्पोरेट कर सकता है जब उसने डॉलर को रुपए में कन्वर्ट कर लिया हो, और इसमें मदद उसकी ए एस इलेवन करते हैं। तो ये टाइप्स ऑफ हो गए। एक अगला कॉन्सेप्ट जो मैं बताना चाहता हूँ वो है कॉस्ट प्राइस का और इनवॉइस प्राइस का। हेड ऑफिस जो है वो सामान भेजता है ब्रांच के पास और ब्रांच जो है सामान बेच देती है कस्टमर को। अब हेड ऑफिस के पास चॉइस ये है कि उसने सौ रुपए का सामान था, उसने ब्रांच को भेजा और ब्रांच को कहा कि ये सौ रुपए का सामान मैं सौ रुपए का ही भेज रहा हूं। तो इसको कहा जाता है कि हेड ऑफिस ने कॉस्ट प्राइस पे ही जितने का सामान था उतने पे ही ब्रांच को भेज दिया। अब ब्रांच जो है वो कस्टमर को कितने भी प्रॉफिट पे बेच सकती है आगे, ठीक है। ये होता है कॉस्ट प्राइस मेथड। दूसरा मेथड होता है इनवॉइस प्राइस। इनवॉइस प्राइस में क्या होता है, हेड ऑफिस ब्रांच को या फिर ब्रांच के मैनेजर को ये नहीं बताना चाहता कि जो सामान ब्रांच के मैनेजर को मिल रहा है उसकी असली प्राइस क्या है।
असली प्राइस थी सौ रुपये, हेड ऑफिस क्या करेगा, हेड ऑफिस उन्हें बताएगा कि प्राइस है 120, ताकि ब्रांच मैनेजर को रियल कॉस्ट पता ना चले। आप इसको ये भी कह सकते हैं कि ये एक तरह का एक हिडन प्रॉफिट है जो कि हेड ऑफिस ब्रांच को जब सामान भेज रही है तब वो ऑलरेडी ऑलरेडी अपना एक हिडन प्रॉफिट लगा के भेज देती है। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं। तो सौ रुपए की कॉस्ट थी, लेकिन उसने उसको इनवॉइस प्राइस पे भेजा है, यानी कि इनवॉइस पे लिख दिया एक सौ बीस रुपए, और वो भी, वो जो ब्रांच है वो आगे कस्टमर को कितने भी रुपए में बेच सकती है। अब इसके अंदर जहां से क्वेश्चन आ सकते हैं वो देखिए आप। पहला तो आपको ये याद रखना है कि जो ब्रांच अकाउंट है, अभी हम देखेंगे कि क्या चीज़ है ये। पूरे अकाउंट से हम खाते ही बनाते हैं, तो इसके अंदर एक ब्रांच का अकाउंट बनता है। ब्रांच का अकाउंट हम दो तरीकों में बनाए बनाते हैं। एक तरीका है डेटर डेटर सिस्टम या फिर डेटर मेथड, और दूसरा तरीका है आपका फाइनल अकाउंट सिस्टम या फिर फाइनल अकाउंट मेथड। इन दोनों मेथड के अंदर ब्रांच अकाउंट बनते हैं, लेकिन जो ब्रांच अकाउंट बनते हैं उनके नेचर अलग अलग हैं। डेटर मेथड के अंदर, डेटर सिस्टम के अंदर जो ब्रांच अकाउंट है वो नॉमिनल नेचर का होता है, ठीक है। इस पे क्वेश्चन आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट वो है, तो इसको आप याद कर लेंगे। दूसरा, आपके फाइनल अकाउंट के अंदर, फाइनल अकाउंट सिस्टम या फाइनल अकाउंट मेथड के अंदर जो ब्रांच अकाउंट बनता है वो ब्रांच अकाउंट आपका पर्सनल अकाउंट का होता है, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखना है। फिर एक फैक्ट ये है कि जो भी प्रॉफिट और लॉस है हर ब्रांच का अलग अलग से सेपरेटली कैलकुलेट किया जाता है प्रॉफिट और लॉस को। अब हम देखते हैं डिपेंडेंट ब्रांचेस, यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहीं से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आने के आपके चांसेस रहेंगे। इंडिपेंडेंट और जो आपकी फॉरेन ब्रांच है वहाँ से क्वेश्चन आने के चांस बहुत ही कम है, ठीक है, लगभग ना के बराबर मान लिया जाए। मतलब मैं ये नहीं कहूँगा कि आ ही नहीं सकता, पर चांसेस बहुत कम है। डिपेंडेंट ब्रांचेस, ठीक है, यानी कि इनके जो खाते हैं, इनके जो अकाउंट्स हैं वो कौन मेंटेन कर रहा होगा, वो हेड ऑफिस मेंटेन कर रहा है। तो हेड ऑफिस ब्रांच की सिर्फ वो वो इंफॉर्मेशन को लिखते जाते हैं जिनसे हेड ऑफिस ये निकाल सके कि ब्रांच को प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है, ठीक है। हेड ऑफिस को सिर्फ प्रॉफिट और लॉस से मतलब है, तो इसको कहा जाता है कि वो मेमोरेंडम बेसिस पे अपनी ब्रांच के जो अकाउंट्स हैं उनको मेंटेन कर रहा है। चार तरीकों से वो अपनी ब्रांच के अकाउंट्स को मेंटेन कर सकता है। वो चार मेथड कौन से हैं? Debtor method, stock and debtor method, final accounts method और होलसेल ब्रांच मेथड। जो अभी हमने देखा कि ब्रांच अकाउंट दो मेथड के अंदर हमें देखने को मिलता है। ब्रांच अकाउंट एक तो डेटर मेथड के अंदर आपको बनता हुआ मिलेगा और दूसरा आपको फाइनल अकाउंट्स के अंदर बनता हुआ मिलेगा। पहले हम देखते हैं डेटर मेथड। डेटर मेथड को हम one system account, one system भी बोलते हैं, वन अकाउंट सिस्टम भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि डेटर मेथड के अंदर हम केवल और केवल एक ही अकाउंट बनाते हैं और उस अकाउंट का नाम है ब्रांच अकाउंट, ठीक है। इसके अंदर हम सिर्फ ब्रांच अकाउंट बनाते हैं जो कि किस नेचर का होता है, नॉमिनल नेचर का होता है, ठीक है। ब्रांच अकाउंट जो कि ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ये आपको याद रखना, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है। ब्रांच अकाउंट जो है डेटर मेथड के अंदर नॉमिनल नेचर का होता है।
ठीक है, तो डेटर मेथड के अंदर सिर्फ एक खाता बनाया जाता है, ब्रांच अकाउंट का खाता बनाते हैं और इसी खाते से हम प्रॉफिट और लॉस निकाल लेते हैं। अब देखिए, प्रॉफिट और लॉस जानने के लिए, ये याद करने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, प्रॉफिट और लॉस जानने के लिए आप क्या जानना चाहते हैं? आप ये जानना चाहते हैं कि आपकी ब्रांच के एसेट कितने हैं और ये जानना चाहते हैं कि आपकी ब्रांच की लायबिलिटी कितनी है। आपकी ब्रांच के एसेट कितने हैं और आपकी ब्रांच की लायबिलिटी कितनी है, आप ये जानना चाहते हैं। क्योंकि अगर आप मान लीजिए आपके पास एसेट है सौ रुपए के और लायबिलिटी है बीस रुपए की, तो क्या आप ये कह सकते हैं कि आपकी ब्रांच के पास अस्सी रुपए ऑलरेडी पड़े हैं? ठीक है, एक बहुत ही सिंपल एग्जांपल लेके चल रहा हूं। आपकी ब्रांच के पास सौ रुपए के एसेट पड़े हैं और बीस रुपए की उसके पास उधारी है, तो अगर वो उस उधारी को या लायबिलिटी को या बोझ को, बर्डन को चुका देता है तो उसके पास अस्सी रुपए बचते हैं। तो क्या आप ये कह सकते हैं कि आपकी ब्रांच के पास अस्सी रुपए की कैपिटल पड़ी है? ठीक है, तो आप यही सब तो देखना चाहते हैं कि आपकी ब्रांच की फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, आपकी ब्रांच को प्रॉफिट होगा या लॉस होगा, ये जानना चाहते हैं आप। तो याद रखने के लिए ही बताया जा रहा है सब कुछ ये। डेटर मेथड के अंदर आप ये देखेंगे कि आपकी ब्रांच के पास कितना एसेट है और आपकी ब्रांच के पास कितनी लायबिलिटी है। आप ये देखेंगे कि कितना हेड ऑफिस ने ब्रांच के ऊपर खर्चा कर दिया है, हेड ऑफिस ने ब्रांच के ऊपर कितना खर्चा कर दिया है। दूसरा आप देखेंगे कि ब्रांच से हेड ऑफिस को कितना पैसा मिल गया। ठीक है, यही चीजें अगर आप पूरी की पूरी कैलकुलेट कर लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपको प्रॉफिट हो रहा है या फिर लॉस हो रहा है। ठीक है, वन सिस्टम अकाउंट होता है। ठीक है, तो इसके अंदर आप पहले ये देखेंगे कि जब आप अपने अकाउंट्स बनाना चालू कर रहे हैं, यानी कि साल के शुरुआत में आपकी ब्रांच के पास कितने एसेट हैं और कितनी लायबिलिटी है, तो ये लिखेंगे आप। दूसरा लिखेंगे कि आपके हेड ऑफिस ने आपकी ब्रांच के ऊपर कितना खर्चा कर दिया है। ठीक है, फिर देखेंगे कि आपके ब्रांच ने हेड ऑफिस को कितना रुपया दे दिया है। ठीक है, हेड ऑफिस को कितना रुपया दे दिया है। और लास्ट में आप ये देखेंगे कि कितनी लायबिलिटीज हैं और कितने एसेट्स हैं। ये आपको ध्यान रखना है कि जब आप ओपनिंग एसेट करते हैं तो वो आपका डेबिट साइड आता है, लेकिन आपके जो क्लोजिंग एसेट है वो क्रेडिट साइड आते हैं। ठीक है, अब इसी को डिटेल में देख लेते हैं एक बारी। डेटर मेथड के अंदर जो हेड ऑफिस है वो अपनी ब्रांच को एक डेटर की तरह ट्रीट, ट्रीट करता है, इसीलिए इसको डेटर मेथड कहा जाता है। इसके अंदर वो ब्रांच अकाउंट प्रिपेयर करता है प्रॉफिट कैलकुलेट करने के लिए, और ब्रांच अकाउंट बनाने के लिए हो सकता है उसको कुछ और भी अकाउंट बनाने पड़े, इनके बारे में आपको ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है। ब्रांच कैश अकाउंट, यानी कि ब्रांच के अंदर जितनी भी कैश की ट्रांजैक्शन होंगी वो सारी कहाँ लिखी जाएंगी, ब्रांच कैश अकाउंट में। ठीक है, ब्रांच के जितने भी डेटर से डेटर से जुड़ी हुई ट्रांजैक्शन होंगी वो कहाँ लिखी जाएंगी, ब्रांच डेटर के अंदर। ब्रांच का स्टॉक अकाउंट भी बनाया जा सकता है, ठीक है, अगर ये नेसेसरी है तो बनाया जाएगा। ठीक है, तो जैसा नाम है डेटर आप ऑलरेडी देख चुके हैं कि स्टॉक अकाउंट क्या होता है, कैश अकाउंट क्या होते हैं, तो बस ब्रांच लगा दिया, यानी कि कैश अकाउंट जो कि ब्रांच से जुड़ा हुआ है, डेटर अकाउंट जो कि ब्रांच से जुड़ा हुआ है, ठीक है। पर हमें किससे कंसर्न रहना है, हमें कंसर्न रहना है ब्रांच अकाउंट से। तो डेटर मेथड के अंदर एक अकाउंट बनाया जाता है जिसका नाम होता है ब्रांच अकाउंट। ब्रांच अकाउंट से ही हम प्रॉफिट और लॉस निकाल लेते हैं। तो इसके अंदर ओपनिंग एसेट्स क्या क्या हो जाएंगे कि ब्रांच के पास कितना कैश पड़ा है, बैंक के अंदर कितने पैसे हैं, कितना स्टॉक पड़ा है, डेटर कितने हैं, उसके मशीनरी कितनी है, ये सब एसेट के ही तो एग्जांपल देखे थे हमने। तो पहले हम ये लिख लेंगे कि साल के शुरुआत में उसके पास ये कितना पड़ा है, फिर हम ये देखेंगे कि कितनी उसके पास लायबिलिटी पड़ी है साल के शुरुआत में, ये उसकी लायबिलिटीज हो जाएंगी। फिर हेड ऑफिस, हेड ऑफिस कितना खर्चा कर रहा है ब्रांच के ऊपर। खर्चा कैसे हो सकता है, हेड ऑफिस जो सामान भेजेगा ब्रांच को, वो भी तो सामान उसने कहीं से खरीद के भेजा होगा, तो वो चीज आ जाएगी यहाँ पे गुड्स सेंट टू ब्रांच, ठीक है। दूसरा खर्चा क्या हो जाएगा, जितना भी ब्रांच के ऊपर हेड ऑफिस खर्चा कर रहा है उसको लिख देंगे कैश। तो जितना भी खर्चा हेड ऑफिस ब्रांच के ऊपर कर रहा है वो कैश अकाउंट में दिखाया जाएगा, ठीक। अब देखना है इस तरफ क्या देखेंगे, इस तरफ हम देखेंगे कि जो आपकी ब्रांच है वो कितना पैसा, कितना रुपया हेड ऑफिस के पास भेज रही है। वो रुपया कैसे भेजेगी, हेड ऑफिस ने हेड ऑफिस ने सौ रुपए का सामान ब्रांच के पास भेजा। ब्रांच ने कहा मुझे सौ रुपए का नहीं, मुझे तो अस्सी रुपए का सामान चाहिए, ये जो बीस रुपए का सामान है ये अपने पास रख ले। तो हम ये कह सकते हैं कि ब्रांच ने बीस रुपए हेड ऑफिस के पास वापस कर दिए, तो गुड्स रिटर्न आ जाएगा यहाँ पे, गुड्स रिटर्न। फिर जितना भी कैश होगा, ब्रांच ने कस्टमर को चीजें बेच दी तो उससे उसको कैश मिला। क्या मिला? कैश मिला। ब्रांच ने कस्टमर को चीजें बेच दी, उससे उसको कैश मिला। साथ ही साथ ब्रांच के कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने ब्रांच से उधार ले रखा था, उन उधार उन उधार लेने वाले लोगों से ब्रांच को पैसा मिल गया, उसने अपना उधार चुका दिया, तो इन दोनों से उसको कैश मिल रहा है। ये दोनों का कैश वो इकट्ठा करके किसके पास भेज देगा? ब्रांच, ब्रांच भेज देगी हेड ऑफिस के पास, ठीक है। इनको कहा जाता है रेमिटांसेस। तो cash sent to head office, जिनको रेमिटांस कहेंगे, वो क्या हो जाएगा, जो भी उसने कैश में सेल करी वो, और जितनी भी उसकी डेटर से कलेक्शन हुई वो। अब यहाँ पे आपको क्या नोट करना है, क्या यहाँ पे हमने क्रेडिट सेल लिखी है? यहाँ पे हमने क्रेडिट सेल नहीं रखी, यहाँ पे हम सिर्फ कैश की बात कर रहे हैं, कैश और कलेक्शन फ्रॉम डेटर। उधारी वाली चीज को रेमिटांस नहीं कहेंगे। फिर लास्ट में हम बैलेंस लिख देंगे, ठीक है, ऊपर तक का ज्यादा इंपॉर्टेंट था, बैलेंस लिख देंगे। यहाँ पे आपकी क्लोजिंग लायबिलिटीज आ जाएंगी और यहाँ पे आपकी क्लोजिंग एसेट आ जाएंगे। तो इसी तरह से इन्हीं में से कोई एक एग्जांपल देके वो पूछ लेगा कि ये किस अकाउंट में लिखा जाता है, ठीक है। गुड सेंट किस खाते में आपको दिखाई देगा, good sent to branch account आपको किस डेटर मेथड में किस अकाउंट के अंदर मिलता है, ब्रांच अकाउंट के अंदर किस साइड पे मिलता है, डेबिट साइड मिलता है या क्रेडिट साइड मिलता है, तो आप उससे आइडेंटिफाई कर लेंगे। I hope आप ये याद कर लेंगे, ये याद करना जरूरी है।
ठीक है। <clears throat> एक और चीज जो आप याद करेंगे वो ये, ब्रांच अकाउंट के अंदर हमें एक और चीज लिखनी होती है, स्टॉक रिजर्व। ये स्टॉक रिजर्व हम कब लिखते हैं, जब देखिए दो तरीके बताए थे मैंने, यहाँ पे देखिए ये मैंने आपको दो तरीके बताए ना, या तो जो हेड ऑफिस है वो कॉस्ट प्राइस पर ही ब्रांच को सामान भेज रही होगी, गुड्स जो है वो कॉस्ट प्राइस पे ही भेज रही होगी। अगर ऐसा होता है, अगर ऐसा होता है तो यहाँ पे स्टॉक रिजर्व की एडजस्टमेंट नहीं की जाती, एडजस्टमेंट नहीं की जाती है, ठीक है। लेकिन अगर हेड ऑफिस सौ रुपए की चीज को 120 की बता रही है तो उसने क्या कर दिया, अपने स्टॉक की वैल्यू को बढ़ा के बताया है, तो इस बढ़ी हुई वैल्यू की एडजस्टमेंट करनी होती है और इस एडजस्टमेंट को स्टॉक रिजर्व एडजस्टमेंट के नाम से किया जाता है। ये आपको याद रखना है। तो अगर आपसे पूछ ले कि स्टॉक रिजर्व की एडजस्टमेंट कब की जाती है तो आप लिखेंगे इनवॉइस प्राइस के टाइम पर स्टॉक रिजर्व की एडजस्टमेंट करते हैं हम, ठीक है। किस खाते में की जाती है, ब्रांच अकाउंट के खाते में की जाती है। स्टॉक रिजर्व को एडजस्ट हम ब्रांच अकाउंट के अंदर करते हैं, ठीक है। प्रॉफिट क्या होता है, जब भी आपकी किसी ब्रांच का प्रॉफिट होगा तो उस प्रॉफिट के साथ लास्ट में क्या होगा, देखिए हेड ऑफिस है, ये आपका ब्रांच है, तो इस ब्रांच से मान लेते हैं दस रुपए का प्रॉफिट लास्ट में साल के एंड में दस रुपए का प्रॉफिट हो गया। तो हेड ऑफिस क्या करती है, इस दस रुपए के प्रॉफिट को कहां पे ट्रांसफर कर देती है, उसको ट्रांसफर कर देती है अपनी general profit and loss account के अंदर। हेड ऑफिस जो है अपने general profit and loss account के अंदर उसको ट्रांसफर कर देता है, क्योंकि ब्रांच का प्रॉफिट जो है वो हेड ऑफिस का ही प्रॉफिट है। और चीजें आप क्या याद करेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया कि अभी आपने जो ब्रांच अकाउंट बनाया था, जो ब्रांच अकाउंट बनाया था उसके अंदर आपने रेमिटांसेस के अंदर कैश सेल लिखी थी और डेटर से जो रिकवरी हो गई, कलेक्शन हो गई, वो लिखी थी। उसके अंदर आपने क्रेडिट सेल नहीं लिखी थी और यही आपको याद रखना है। क्या क्या याद रखना है कि जब आप ब्रांच अकाउंट बनाएंगे तो कुछ चीजों को ब्रांच अकाउंट के अंदर नहीं लिखा जाता, ठीक है। डिपेंडेंट ब्रांचेस की बात हो रही है ये सारी। कौन कौन सी चीजें नहीं लिखी जाती, एक तो क्रेडिट सेल नहीं रखी जाती, जब क्रेडिट वाली नहीं रखी लिखी गई तो बैड डेट भी मत लिखिए, ठीक है। पेटी कैश के एक्सपेंसेस को भी नहीं लिखा जाता। क्या होता है, साल के शुरुआत में ही कुछ पैसे होते हैं और फिर हेड ऑफिस कुछ पैसे और डाल देती है उसके अंदर, और फिर ब्रांच जो है पेटी कैश रिजर्व के अंदर, फिर उसके बाद ब्रांच जो है इसमें से खर्चा करती रहती है और लास्ट में एडजस्ट हो जाता है। इनको ब्रांच अकाउंट के अंदर दिखाने की जरूरत नहीं होती, ठीक है। तो आपको बस इतना याद रखना है कि पेटी कैश एक्सपेंसेस को, पेटी कैश एक्सपेंसेस को ब्रांच अकाउंट में नहीं दिखाते, क्रेडिट सेल्स नहीं दिखाते, बैड डेट नहीं दिखाते, सेल्स रिटर्न को भी नहीं दिखाया जाता। अगर आपने अपने उधारी आपने जिसको दी हुई है उनको अगर आप कोई डिस्काउंट अलाउ करते हैं तो वो भी ब्रांच अकाउंट के अंदर नहीं दिखाते। कोई भी शॉर्टेज हो स्टॉक की या सरप्लस हो स्टॉक का वो भी नहीं दिखाया जाता। डेप्रिसिएशन हो रही हो चीज़ों की वो भी नहीं दिखाई जाती, ठीक है। ये आपको याद रखना है, इसमें से कुछ भी पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सी चीज़ ब्रांच अकाउंट के अंदर नहीं दिखाई जाती है, ठीक है। तो ये सारी ही नहीं दिखाई देती हैं।
अगला मेथड है हमारा स्टॉक एंड डेटर मेथड। इसके अंदर आपको क्या याद रखना है, देखिए डेटर मेथड के अंदर हमने केवल एक ब्रांच अकाउंट बनाया और उसी ब्रांच अकाउंट से हमने प्रॉफिट या फिर लॉस निकाल लिया जो भी हमें हो रहा है। स्टॉक एंड डेटर मेथड के अंदर हम हेड ऑफिस के प्रॉफिट को अलग से निकालेंगे, ब्रांच के प्रॉफिट को अलग से निकालेंगे। इसके अंदर ढेर सारे खाते बनाए जाते हैं, ढेर सारे अकाउंट्स बनाएंगे आप, ठीक है, और उन ढेर सारे अकाउंट्स का अल्टीमेट रिजल्ट क्या होगा, प्रॉफिट एंड लॉस निकालना। तो अब ये सवाल होता है कि जब हम डेटर के अंदर एक ही खाते से प्रॉफिट एंड लॉस निकाल सकते हैं तो स्टॉक एंड डेटर मेथड में ढेर सारे खाते बना के ढेर सारे खाते बना के प्रॉफिट एंड लॉस क्यों निकाल रहे हैं, इसी से क्यों नहीं निकाल लेते। तो इसका जवाब ये है कि कुछ कुछ बिजनेस कुछ कुछ बिजनेस बहुत बड़े हो जाते हैं और उनका सिर्फ एक खाते से निकाल पाना मुश्किल हो जाता है, इसलिए नहीं करते। दूसरा, स्टॉक एंड डेटर मेथड को हम ज्यादातर यूज करते हैं जब इनवॉइस प्राइस पे सामान हेड ऑफिस भेजता है, ठीक है। हेड ऑफिस या तो कैश पे भेज सकता है, सौ का सामान था और सौ पे ही भेज दिया, या फिर सौ का सामान था उसने एक सौ बीस पे भेजा है ब्रांच में, ठीक है। तो ज़्यादा जब भी हम इस पे करते हैं इनवॉइस प्राइस पे तो हम स्टॉक एंड डेटर मेथड को यूज करते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि स्टॉक एंड डेटर मेथड को हम कैश प्राइस पे, सॉरी कॉस्ट प्राइस पे करेंगे तो उस पर नहीं यूज कर सकते, उस पर भी यूज होता है और बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस में यूज होता है, लेकिन ज़्यादातर इनवॉइस में यूज होता है, ठीक है। तो इसमें आपको ये याद रखना है कि कौन कौन से खाते बनते हैं, बहुत ज़्यादा इसकी डिटेल में नहीं जाना आपको। तो देखिए अगर हम कॉस्ट पे देखें, कॉस्ट प्राइस पे ही सामान भेजा है, यानी कि हेड ऑफिस ने सौ रुपए के सामान को ब्रांच के पास सौ रुपए में भेजा है और फिर ब्रांच जो है वो आगे प्रॉफिट पे बेच सकती है। अगर वो कॉस्ट प्राइस पे ही भेज रहा है तो हम कौन कौन से खाते बनाएंगे, तो हम एक तो खाता बनाएंगे ब्रांच का stock account, branch stock account, ठीक है। दूसरा खाता इसके अंदर बनाया जाएगा ब्रांच का डेटर अकाउंट। तीसरा खाता आप इसमें बना देंगे ब्रांच का एक्सपेंस अकाउंट, ब्रांच का एक्सपेंस अकाउंट बनेगा। फिर बनता है आपका ब्रांच का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनता है, ठीक है। और इसके अलावा भी आपके goods sent to goods sent to branch account बनता है। फिर आपके पास ब्रांच कैश अकाउंट बनता है। तो ये ढेर सारे बनते हैं, हम इतने के ऊपर कंसंट्रेट करते हैं। कंसंट्रेट भी क्या करना, बस इसके अंदर आप ये जान लीजिए कि ये किस किस नेचर के होते हैं। तो देखिए ब्रांच स्टॉक अकाउंट आपका रियल अकाउंट होता है क्योंकि ये स्टॉक दिखा रहा है। क्या दिखा रहा है? स्टॉक दिखा रहा है। ये रियल रियल नेचर का होता है। ब्रांच डेटर, डेटर के डेटर डेटर आपके पर्सनल अकाउंट में आ जाएगा। ब्रांच के एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस आप किस अकाउंट में दिखाते हैं? आप नॉमिनल के अंदर दिखाएंगे, ठीक है। इसके अंदर आपसे ये चीजें पूछी जा सकती हैं, इसलिए मैं यहाँ पे ही लिख रहा हूँ। ब्रांच के एक्सपेंस को आप नॉमिनल के अंदर दिखाते हैं। फिर ये वाला, ये शायद प्रॉफिट एंड लॉस था, ये भी आपका ये नॉमिनल के अंदर आ जाएगा, ठीक है। ये था कॉस्ट प्राइस के अंदर, कॉस्ट प्राइस के अंदर ये वाले अकाउंट्स बनते हैं, ठीक है।
आपको कहीं पे भी आ जाए कि ये स्टॉक ब्रांच के स्टॉक का अकाउंट कैसा होता है, तो आप उसको रियल ही मार्क करेंगे, ठीक है। प्रॉफिट एंड लॉस आपका नॉमिनल ही रहेगा, एक्सपेंस आपका नॉमिनल रहेगा, डेटर आपका ये पर्सनल रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ में इसमें आप कंफ्यूज नहीं होंगे। जो हमें मेजरली फोकस करना है स्टॉक एंड डेटर मेथड के अंदर, वो है जब इनवॉइस प्राइसिंग पे काम होता है, जब इनवॉइस प्राइसिंग पे काम होता है। तो इसके लिए मैं आगे बढ़ने से पहले ये दिखाऊंगा आपको फिर से सेम चीज। देखिए, हेड ऑफिस ने सौ रुपए के सामान को ब्रांच में भेजा है एक सौ बीस रुपए में। सौ रुपए का उसका कॉस्ट प्राइस था, लेकिन उसने उस प्राइस को थोड़ा सा बढ़ा के ब्रांच के पास भेजा है। हेड ऑफिस ने ऑलरेडी बीस रुपए का प्रॉफिट जो है वो ब्रांच से बना लिया। फिर ब्रांच जो है इसको आगे कस्टमर को बेच देगा, डेढ़ सौ रुपए का मान लेते हैं, ये उसने सेल कर दिया है, ठीक है। तो ब्रांच जो कस्टमर से प्रॉफिट अर्न करेगी उसको हम दिखाते हैं किस अकाउंट से, उसको कैसे असर्टेन किया जाता है, ब्रांच स्टॉक अकाउंट से किया जाता है, branch stock account at invoice price, ठीक है। ये आपको सीधा क्वेश्चन आ सकता है कि ब्रांच का प्रॉफिट जो वो कस्टमर से अर्न करती है इनवॉइस प्राइस पे, वो किस अकाउंट से जुड़ा हुआ होता है, तो आप लिखेंगे ब्रांच स्टॉक अकाउंट, ठीक है। दूसरा, हेड ऑफिस ऑलरेडी बीस रुपए का प्रॉफिट ब्रांच से कमा चुकी है, ब्रांच से वो ऑलरेडी कमा ही चुकी है, इसको किस अकाउंट से असर्टेन करते हैं, इसको करते हैं हम बैलेंस एडजस्टेड अकाउंट से। एक सवाल जो आपका बन सकता है वो ये कि बैलेंस एडजस्टेड अकाउंट कहां पे बनाया जाता है, तो आप लिखेंगे बैलेंस एडजस्टेड अकाउंट आपका स्टॉक एंड डेटर मेथड में बनाया जाता है जब इनवॉइस प्राइसिंग को यूज करते हैं, कॉस्ट प्राइस को नहीं, इनवॉइस प्राइस को यूज करते हैं तो। और ये कौन सा प्रॉफिट बताता है, ये प्रॉफिट बताता है वो प्रॉफिट जो हेड ऑफिस ब्रांच से अर्न कर रही है, profit earned from branch by head office, ठीक है। तो यहां पे आपने दो खाते देख लिए। ये जो खाता है ये खाता नया खाता है। जब हम कॉस्ट देखिए ब्रांच स्टॉक अकाउंट अभी जो हमने किया, ब्रांच स्टॉक अकाउंट आप कॉस्ट प्राइस वाले मेथड में भी बना रहे थे, लेकिन बैलेंस एडजस्टेड अकाउंट आप कॉस्ट प्राइस वाले मेथड में नहीं बनाते। बैलेंस एडजस्टेड अकाउंट सिर्फ और सिर्फ आपके इस इनवॉइस प्राइस अकाउंट के अंदर बनता है, ठीक है। तो अब stock and stock and debtor method देख लेते हैं। इनवॉइस प्राइस वाला देखेंगे हम सीधा, ठीक है। कॉस्ट वाले में ज्यादा कुछ नहीं है, जो आपको जानना था वो मैं आपको यहाँ पे लिख के बता चुका हूँ, यहीं पे ही आप साइड में लिख लेना उसको, ठीक है। स्टॉक एंड डेटर मेथड के अंदर क्या होता है, हम ब्रांच के प्रॉफिट को भी निकालते हैं, साथ के साथ हेड ऑफिस के प्रॉफिट को भी निकालते हैं। वो आपने देखा दोनों के प्रॉफिट निकल रहे हैं, हेड ऑफिस का भी और उसका भी। इसके लिए भी हम इसके लिए हम कौन सा अकाउंट बनाएंगे, एक तो ब्रांच स्टॉक अकाउंट बनाएंगे इनवॉइस प्राइस पे, जो कि रियल अकाउंट होता है। जब हम कॉस्ट प्राइस में कर रहे थे उसमें भी ये रियल ही था, ठीक है।
ब्रांच स्टॉक अकाउंट क्या करता है, ये कैलकुलेट करता है प्रॉफिट वो जो कि ब्रांच अर्न करती है फ्रॉम कस्टमर, और इस प्रॉफिट को अपेरेंट सरप्लस कहा जाता है, ये अपेरेंट सरप्लस होता है। फिर उसके बाद बनाया जाता है एक ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट, ये नॉमिनल अकाउंट होता है, बेहद इंपॉर्टेंट, बेहद इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये, आप याद करेंगे। ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट एक नॉमिनल अकाउंट होता है, ये हम प्रॉफिट कैलकुलेट करते हैं हेड ऑफिस का from branch, head office branch से कितना प्रॉफिट कमा रहा है, और ये प्रॉफिट क्यों हो रहा है, क्योंकि वो इनवॉइस प्राइस पे भेज रहा है, कॉस्ट प्राइस पे नहीं, इनवॉइस प्राइस पे। एक तीसरा जो खाता बनाया जाता है वो है branch profit and loss account. देखिए पहले हमने ब्रांच स्टॉक अकाउंट, पहले हमने ब्रांच स्टॉक अकाउंट से ब्रांच जो प्रॉफिट कमा रही है कस्टमर से वो निकाल लिया, फिर ब्रांच से हेड ऑफिस को जो प्रॉफिट हो रहा है वो हमने निकाल लिया ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट से। अब हमें इन दोनों प्रॉफिट को, यहाँ पे बीस रुपए का प्रॉफिट था, यहाँ तीस रुपए का प्रॉफिट था, टोटल प्रॉफिट है पचास का, टोटल प्रॉफिट निकालना है अब हमें। टोटल प्रॉफिट निकाला जाता है ब्रांच की प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से, ठीक है। तो तीन खाते, एक तीन खाते हमने देखने हैं, एक खाता आपका ब्रांच स्टॉक अकाउंट, दूसरा आपका एडजस्टमेंट अकाउंट और तीसरा आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, ठीक है। ये आपका कस्टमर से, कस्टमर से ब्रांच जो प्रॉफिट कमा रही है वो, ये आपका हेड ऑफिस जो, जो प्रॉफिट कमा रहा है ब्रांच से वो, और ये वाला आपका टोटल, इन दोनों का टोटल प्रॉफिट जो है वो इसके अंदर दिखाया जाता है। ये आपको अच्छे से याद रखना है कौन सा अकाउंट नॉमिनल है, कौन सा अकाउंट रियल है, ये आपको अच्छे से याद रखना है। डेटर वाला आपका पर्सनल रहेगा, ये याद रखना है, ठीक है। इसकी आप जर्नल एंट्री में ज़्यादा नहीं जाएंगे, ठीक है। मतलब अगर आपको टाइम मिलता है, आपको चीज़ें समझ में आ रही हैं तो आप जाएं, वरना मेरे हिसाब से आपको नहीं जाना चाहिए। आपको जो समय आप ये समझने में लगाएंगे वो समय आप अपने दूसरा सब्जेक्ट को करें, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस कम है इन चीज़ों से। जो आ सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताता चल रहा हूँ। दे मैंने आपको ये सब कुछ रखा है, जर्नल एंट्री वगैरह, अकाउंट्स वगैरह, ठीक है। नेट प्रॉफिट, ठीक है, नेट प्रॉफिट आपने किससे निकाल लिया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से। अब देखिए आपको तीन अकाउंट बताए मैंने, तीन अकाउंट कौन से बताए, ब्रांच स्टॉक अकाउंट, फिर एडजस्टमेंट अकाउंट, फिर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। जो आपका एडजस्टमेंट अकाउंट होता है वो आपका ग्रॉस प्रॉफिट या लॉस बताता है, ग्रॉस। जो आपका नेट प्रॉफिट या लॉस है वो कौन बताएगा, वो आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बताता है, ठीक है। ये भी फैक्ट याद रखना है। फिर आ गए हम अपने फाइनल अकाउंट्स मेथड पे। फाइनल अकाउंट्स मेथड जैसा हम, जैसे हमने पहले अपने फाइनल अकाउंट्स प्रिपेयर किए थे जिसमें हम trading and profit and loss account बनाते हैं, उसी तरीके से होता है। दो तीन चीज़ें जो यहाँ से पूछी जा सकती हैं वो मैं बताता चल रहा हूँ आपको। ये जो trading and profit and loss account है ये अगर कॉस्ट प्राइस पे बनाया जाएगा ठीक है, trading and profit and loss account final method के अंदर, फाइनल अकाउंट्स मेथड के अंदर अगर कॉस्ट प्राइस पे बनाया जा रहा है तो ये किसका प्रॉफिट बताता है? ये प्रॉफिट बताता है ब्रांच और हेड ऑफिस दोनों का मिला के। ठीक है, अगर कॉस्ट प्राइस पे प्रिपेयर किया जा रहा है तो ये बताएगा। ठीक है, अगर ये वाला खाता कॉस्ट प्राइस पे प्रिपेयर किया जा रहा है तो ये ब्रांच और हेड ऑफिस दोनों के प्रॉफिट को, ओवरऑल प्रॉफिट को बता देगा। पर अगर ये वाला अकाउंट, ये वाला खाता कॉस्ट प्राइस की जगह इनवॉइस प्राइस पे बनाया जा रहा है, इनवॉइस प्राइस पे बनाया जा रहा है, तो ये किसका प्रॉफिट बताएगा? ये केवल और केवल ब्रांच का प्रॉफिट बताएगा कि ब्रांच कस्टमर से कितना कमा रही है, ओवरऑल प्रॉफिट नहीं बताता। ये याद रखना है। इस मेथड के अंदर ब्रांच अकाउंट जो बनता है, ब्रांच का एक खाता जो बनता है ब्रांच अकाउंट के नाम से, वो पर्सनल अकाउंट होता है। डेटर मेथड के अंदर वो नॉमिनल था, इस मेथड के अंदर वो पर्सनल रहेगा। होलसेल ब्रांच, ये हमारा लास्ट तरीका। होलसेल ब्रांच के अंदर हेड ऑफिस अपने आप को एक होलसेलर की तरह ट्रीट करती है कि मैं होलसेलर हूँ, थोक का विक्रेता हूँ, मैं थोक के दाम में थोड़े कम दाम में चीजें बेचता हूँ। और ये अपनी ब्रांचेस को रिटेलर की तरह ट्रीट करती है कि तुम मुझसे सामान खरीद के ले जाओ और फिर आगे बेचते रहो। ठीक है, तो ये सामान जो है थोड़े कम दामों पे इनको बेच देता है और फिर ये आगे बेचते जाते हैं। तो हेड ऑफिस जो है वो होलसेलर की तरह ट्रीट होता है और ब्रांच जो है वो रिटेलर की तरह ट्रीट होती है। होलसेलर ब्रांचेस जो होती हैं, होलसेल ब्रांचेस जो होती हैं, यहाँ पे भी हम स्टॉक एंड डेटर मेथड का यूज करते हैं। स्टॉक एंड डेटर मेथड का यूज करते हैं। यहाँ पे तीन तरह के आपके अकाउंट्स बनेंगे, ब्रांच स्टॉक अकाउंट, ब्रांच का profit and loss account and branch का डेटर अकाउंट। ठीक है, इसमें मेरे को ये बताने की तो जरूरत नहीं होनी चाहिए कि स्टॉक, प्रॉफिट एंड लॉस और डेटर किस तरह के होंगे, क्योंकि अभी मैंने आपको पाँच मिनट पहले ही बताया। ठीक है, ये आप बदलेंगे नहीं। ठीक है, तो इसके साथ आपका ब्रांच और कंसाइनमेंट खत्म होता है हमारे हिसाब से। तो बाकी ये जो टॉपिक्स हैं ये इतने डीप टॉपिक्स हैं, आप जो सीए की तैयारी कर रहे होते हैं या फिर बीकॉम के फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर, फर्स्ट ईयर के अंदर आपका फर्स्ट ईयर के अंदर ये ब्रांच अकाउंट होता है और कम से कम ये 20 से 30 घंटे का टॉपिक है। तो अगर इसको डीप में घुस गए तो इसको बहुत आगे तक बहुत ज़्यादा पढ़ाया जा सकता है। लेकिन मुझे जितना इंपॉर्टेंट लगा जो हमारे इस एग्ज़ाम का स्कोप है, मैं सिर्फ उस एग्ज़ाम के स्कोप के अंदर रह के ही पढ़ा रहा हूँ, वरना ऐसा हो जाएगा कि मैं सिर्फ आपको अकाउंट्स पढ़ाता रह जाऊँगा और आपके बाकी जो सब्जेक्ट हैं वो सफ़र करेंगे। तो एक बैलेंस मेंटेन करना होता है, उस बैलेंस के तहत इतना मैंने आपको पढ़ाया है, आप ये कर लीजिए। और मेरा सजेशन हमेशा ये रहेगा कि अकाउंट्स के लिए और industrial relation, labour law and social security, इनके लिए आप कम से कम दो इंस्टीट्यूट के नोट्स फॉलो करें, तो आप किसी और इंस्टीट्यूट के भी नोट्स को एक बार ही देख सकते हैं इन टॉपिक्स के लिए। पर जो बेसिक्स है वो मैंने आपका यहाँ पे बता दिया और ज़्यादातर चांस है कि यहीं से ही अगर क्वेश्चन आना होगा तो आपको मिल जाना चाहिए। Thank you.